आजकल के समय में शहर की चकाचौंध भला किसे पसंद नहीं है। हर कोई गाँव का हाथ छोड़कर शहर का हाथ थाम रहा है और शहर में आकर बस रहा है। लेकिन आज के समय में भी ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्होंने गाँव का हाथ नहीं छोड़ा, क्योंकि वो अपने गाँव को ही अपना सब कुछ मानते हैं। लेकिन आजकल कुछ ऐसे भी गाँव हैं जहाँ अपराध बहुत ज़्यादा होते हैं और उन्हीं में से एक गाँव था मंगलपुर, जहाँ के लोग अंधेरा होने के बाद घर से निकलते तक नहीं थे। वहाँ पर कहने के लिए तो सारी सुविधाएँ थी, लेकिन वहाँ की हकीकत बहुत ही ज़्यादा भयानक थी। वहाँ पर गुंडे बदमाशों का राज था, इसलिए गाँव का शरीफ आदमी हमेशा दबा कुचला रहता था और वो चाहकर कुछ कर भी नहीं सकता था। लेकिन कहते हैं ना, अंधेरा कुछ समय के लिए ज़रूर छा सकता है, लेकिन हमेशा के लिए नहीं। और एक ऐसी ही शाम आई उस गाँव में, जब सभी गाँव वाले अपने अपने घर में घुस गए, क्योंकि अंधेरा हो चुका था और उन्हें पता था कि अंधेरा होने के बाद वहाँ के गुंडे बदमाश गाँव में निकलेंगे और अपराधों को अंजाम देंगे। इसलिए हर कोई अपने घर में घुस गया। अपने अपने घर में सब घुसे हुए थे। काफ़ी ज़्यादा दहशत का माहौल था। तभी उन्होंने एक आवाज़ सुनी और वो आवाज़ और किसी की नहीं बल्कि गाड़ी की थी। एक ऐसी गाड़ी जो चार पहिया थी और उसके ऊपर कोई सायरन लगा हुआ था। वो सायरन की आवाज़ गाँव वाले पहचान गए। वो गाड़ी और किसी की नहीं बल्कि पुलिस वालों की थी। जब पुलिस की गाड़ी की आवाज़ गाँव वालों के कानों में पड़ी, तब सभी गाँव वाले हैरान हो गए कि आखिर ये पुलिस वाले जो हमेशा अपने पुलिस स्टेशन में पड़े रहते हैं और कुछ भी काम धाम नहीं करते, वो इतनी रात को गाँव में क्यों आए हैं? गाँव वालों ने चुपके से अपने घरों की खिड़की को खोला तो उन्होंने देखा कि एक पुलिस की गाड़ी उनके घर के सामने थी और उस गाड़ी का दरवाज़ा खुला। उसमें से एक ऑफिसर निकला जो बहुत ही ज़्यादा जवान था। उसकी उम्र ज़्यादा नहीं होगी और वो जैसे ही गाड़ी से उतरा तो उसने आवाज़ लगाई, अरे इस गाँव में कोई रहता भी है या पूरा गाँव ऐसे ही सुनसान है?
ये बात सुनते ही गांव वालों ने थोड़ी सी हिम्मत दिखाई और वो अपने घर से बाहर निकले। उसके बाद उस पुलिस वाले ने कहा, अरे आप लोग रहते भी हैं यहां पर, मुझे अभी पता चला। अभी तो सिर्फ छह बजे हैं और पूरा गांव एकदम खाली सा हो रखा है, क्या बात है? जब ये बात उस पुलिस ऑफिसर ने कही तब उन गांव वालों को पता चल गया कि यह पुलिस ऑफिसर नया नया आया है। और एक गांव वाले ने घबराते हुए जवाब दिया, बाबूजी अब आपको क्या बताएं, आप नए नए आए हैं ना अभी, इसलिए आपको पता नहीं है। यहां जैसे ही अंधेरा होता है तो एकदम दहशत हो जाती है लोगों के दिलों में। गुंडे आते हैं, परेशान करते हैं, लूटपाट करते हैं और चले जाते हैं, और उसके बाद हम सिर्फ रोते रहते हैं। ऐसा काफी सालों से चल रहा है, इसलिए अंधेरा होने के बाद हम घर से निकलते ही नहीं। जब ये बात उस पुलिस वाले ने सुनी तब उसने कहा, अच्छा ठीक है, मैं समझ गया आपकी बात को, लेकिन आपको पुलिस में इन्फॉर्म करना चाहिए ना, तभी तो पुलिस वाले आपकी हेल्प करेंगे। और उसके बाद क्या था, उस गांव वाले ने फिर से घबराते हुए कहा, अरे बाबूजी क्यों मजाक कर रहे हैं, बहुत बार हुआ, हम गए पुलिस स्टेशन में, बहुत बार हमने रिपोर्ट भी लिखवाई, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। कई बार तो मन में ऐसा आया कि बस ये गांव छोड़कर कहीं चले जाएं, जैसे और लोग शहर कमाने के लिए गए हैं वहीं शहर में हम भी चले जाएं। लेकिन फिर हमें याद आता है कि हमारी पूर्वजों की जमीनें यहां पर है और हम चाहकर भी यहां से जा नहीं सकते, सब कुछ हमारा यहीं पर है। और उसके बाद उस पुलिस ऑफिसर ने कहा, अच्छा ठीक है, मैं आपकी बात को समझ गया, अब आप घबराइए मत, मेरी पोस्टिंग यहां पर हुई है और अब आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अब आप जब चाहें, जब आपका मन करे, जब आपको जरूरत हो, अपने घर से बेफिक्र होकर निकल सकते हैं, समझे आप? और उसके बाद वो जो गांव वाले थे वो एक दूसरे की शक्ल देखने लगे। उन्हें उस पुलिस वालों की बात पर यकीन नहीं हो रहा था। तभी उस पुलिस वाले ने कहा, अरे आप मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं? अरे मैं सच कह रहा हूं, आप घबराइए मत, अब मैं यहां पर आ गया हूं, अब आपके गांव में कोई भी अपराध नहीं होगा, समझे आप? ये बात वो पुलिस वाला कह ही रहा था, तभी वहां पर कुछ आवाजें आई और वो आवाजें थोड़ी डरावनी सी थी। सभी गांव वाले बहुत ही ज्यादा डर गए और उस गांव वाले ने जो बात कर रहा था तो उसने कहा, आप आप यहां आ जाइए, वो लोग आ गए हैं, वो बहुत खतरनाक है, बहुत बहुत खतरनाक है बाबूजी, आप यहां जाइए, वो आपको कुछ कर देंगे। और ये बात सुनते ही उस पुलिस ऑफिसर ने कहा, अच्छा तो ये गुंडे हैं जो आपको परेशान कर रहे हैं। आप यही रहिए, कोई भी अपने घर में नहीं जाएगा, समझे आप? उसके बाद क्या था, वो सभी गांव वाले बहुत ज्यादा डर गए और आधे गांव वाले अपने घर में घुस गए। लेकिन कुछ गांव वालों ने उस पुलिस ऑफिसर पर भरोसा दिखाया और वो वहीं के वहीं खड़े रहे। और कुछ ही देर में वहां पर कुछ गुंडे आए और वो सभी गुंडे उस पुलिस ऑफिसर को देखने लगे। उन सभी गुंडों ने पुलिस ऑफिसर को ऊपर से नीचे तक देखा और उन गुंडों ने कहा, ये कौन है? लगता है नया कोई इंस्पेक्टर है। हाँ, सही बोल रहा हूं ना? और उसके बाद उस पुलिस ऑफिसर ने कहा, हाँ बिल्कुल सही पहचाना है तुमने, मैं यहां पर नया पुलिस इंस्पेक्टर हूं। और मुझे एक बात बताओ, तुम लोग वही गुंडे हो क्या जो इन सभी गांव वालों को परेशान करते हो? और उसके बाद उस गुंडे ने कहा, अरे मैं इन सबको परेशान करता हूं? नहीं तो। अब किसी से भी पूछ लो, हम भी यहां के एकदम नॉर्मल रहने वाले हैं, हम कोई गुंडे मवाली थोड़ी हैं। आप किसी से भी पूछ लो। हाँ तुम बताना जरा, क्या मैंने तुम्हें आज तक कभी परेशान किया है? बताओ जरा। जब उस गुंडे ने यह बात पूछी तो गांव वाले बहुत ही ज्यादा डर गए, क्योंकि उन्हें पता था कि उसके मन मुताबिक जवाब ना देने पर वो गुंडा क्या कर सकता है। इसलिए सभी ने कहा, नहीं नहीं, ये हमें परेशान नहीं करते। और ये बात सुनकर उस पुलिस ऑफिसर ने सबकी तरफ नजर घुमाई। हर कोई डरा हुआ था, सबके माथे पर पसीना आ गया था। वो जितने भी लोग बोल रहे हैं सब झूठ बोल रहे हैं। और उसके बाद उस पुलिस वाले ने कहा, ठीक है, अब यहां से जाओ, इतनी रात को यहां खड़े होने का कोई फायदा नहीं है, सब अपने अपने घर जाओ। उसके बाद वो जो गुंडे थे उन्होंने उस पुलिस इंस्पेक्टर की तरफ कदम बढ़ाया और उन गुंडों में से जो सबसे बड़ा गुंडा था उसने पुलिस वाले से कहा, देख भाई, तू यहां पर नया नया आया है, इसलिए तुझे समझा रहा हूं। तू अपना पुलिस स्टेशन में बैठ आराम से, समझा? सरकारी नौकर है तो सरकारी नौकर बनकर रह, अपनी तनख्वाह खा, अपने बीवी बच्चे पाल, समझा? ज्यादा फिल्मी हीरो बनने की कोशिश मत कर। हम यहां क्यों आए हैं, किस लिए आए हैं, वो हमारी मर्जी है, हाँ समझा? चल निकल अब, निकल। और उसके बाद उस पुलिस वाले ने स्माइल किया और सभी गांव वाले डर गए। वो सभी सोच रहे थे कि आखिर इतने सारे गुंडे उसे घेर कर खड़े हैं और उनमें से सबसे बड़ा गुंडा उस पुलिस वाले को धमका रहा है और वो पुलिस वाला सिर्फ मुस्कुरा रहा है। आखिर ऐसी क्या बात है इस पुलिस वाले में?
सभी गांव वाले ये सोच ही रहे थे, तभी अचानक से एक आवाज आई और ये आवाज थी गोली चलाने की। उस पुलिस वाले ने उन गुंडों में से जो सबसे बड़ा गुंडा था उसके माथे पर सीधा गोली मार दी और उस गुंडे की लाश वही जमीन पर गिरी। उस गुंडे को भी समझ नहीं आया होगा कि आखिर उसके साथ हुआ क्या है। जितने भी सभी गुंडे थे सबकी रूह कांप गई और मानो सभी एकदम डर गए। सबकी पतलून गीली लगभग हो ही गई थी और हर कोई, जितने भी गुंडे थे वहां पर सब कोई बुत बनकर खड़ा था। और गांव वाले तो एकदम हैरान थे। उन्होंने पहली बार अपनी आंखों के सामने ये सब देखा था। गांव वाले यकीन भी नहीं कर पा रहे थे कि आखिर जिस गुंडे से वो इतने सालों से डरते हुए आ रहे थे, उस गुंडे को इस पुलिस वाले ने झटके में ही मार दिया। उसके बाद क्या था, वो सभी गुंडे वहां से भाग गए और इस पुलिस वाले ने उनके ऊपर भी फायरिंग करी। उन गुंडों के हाथ में हथियार तो थे, लेकिन मॉडर्न बंदूक के आगे आखिर कौन से हथियार की चलती है, इसलिए सभी गुंडे वहां से भाग गए। इस घटना के बाद से उस गांव में और आसपास के जितने भी गांव थे, सभी गांव में लगभग राम राज्य आ गया था। हर कोई बेफिक्र होकर देर रात को भी घर से निकल सकता था और अपने काम कर सकता था। किसी को इस बात की परवाह करने की जरूरत नहीं थी कि अब अगर शाम से पहले उसका काम नहीं हुआ तब उसका काम अटका रह जाएगा। अब गांव में रहने वाला हर व्यक्ति बहुत ही ज्यादा खुश था और उन सभी की खुशी का कारण था वो नया पुलिस ऑफिसर। वो पुलिस ऑफिसर रोज अपनी गाड़ी से गांव में पेट्रोलिंग करता था और वो इस बात का खास ख्याल रखता था कि गांव में अब कोई भी अपराध ना घटे। वो ऑफिसर जिसका नाम विक्रम था, वो भी इस बात से बहुत ही ज्यादा खुश था। जब वो उस गांव में पहली बार गया था तब उसने हर जगह सिर्फ अंधेरा और दहशत को महसूस किया था, लेकिन अब जब भी वो पेट्रोलिंग के लिए गांव में जाता था और गांव के लोगों को देखता था तब हर कोई खुशहाल नजर आता था और विक्रम बहुत ही ज्यादा खुश होता था इस बात से। एक रात वो अपने हवलदार के साथ गाड़ी में पेट्रोलिंग कर रहा था, तभी अचानक से उसे एक आदमी भागता हुआ नजर आया जो दिखने में बहुत ही ज्यादा संदिग्ध लग रहा था। उसके बाद विक्रम ने कहा, हवलदार जरा उस आदमी का पीछा करना, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि वो कुछ गलत करके भाग रहा है। और तभी एक ही मिनट बाद एक चिल्लाता हुआ आदमी आया, चोर चोर चोर, उसने मेरे घर से चोरी कर ली, उसे कोई पकड़ो। और ये बात सुनते ही उस विक्रम ने कहा, अरे मैंने कहा था ना ये कुछ जरूर गलत करके भागा है, तुरंत इसका पीछा करो।
उस हवलदार ने कोई भी वक्त को जाया नहीं किया और गाड़ी स्टार्ट करके वो उस लड़के का पीछा करने लगा। वो लड़का बहुत तेज़ी से भाग रहा था। वो हवलदार और भी ज़्यादा तेज़ी से कार को चलाने लगा। लेकिन वो जो चोर था, वो पतले रास्तों से भाग रहा था। इसलिए विक्रम ने कहा, ऐसे इसे पकड़ पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। ये पतले रास्तों पर भाग रहा है। एक काम करता हूँ, मैं इसका पीछा करता हूँ, ठीक है? तुम तुम यहीं रहो और वो जो आदमी है उसे जिसका चोरी हुआ है, तुम उसे संभालो, ठीक है? और उसके बाद विक्रम जो था, वो उस चोर के पीछे भागने लगा। वो चोर बहुत तेज़ी से भाग रहा था और भागते भागते वो कहीं अंधेरे में गायब सा हो गया। विक्रम ने कहा, इतने दिनों से इतनी अच्छी शांति थी, इसने सारी शांति खराब कर दी, छोड़ूँगा नहीं इसे। फ़िलहाल उस आदमी से मिलना ज़रूरी है। ये कहकर विक्रम जो था, वो उस आदमी के पास गया जिसके घर से चोरी हुई थी और वो जो आदमी था उसने कहा, अरे साहब, कितना अच्छा चल रहा था सब कुछ। इस चोर ने मेरे इतने सालों की कमाई को चुरा लिया, अब मैं क्या करूँगा? और उसके बाद वो जो विक्रम था उसने कहा, सबसे पहले आप शांत हो जाइए, आपकी कमाई को कुछ नहीं होगा, समझे आप? मैं उस चोर को पकड़ कर ही रहूँगा, वो ज़्यादा दूर भागा नहीं होगा, बस अंधेरे में कहीं गायब हो गया। मैं अभी अपनी पुलिस टीम को लेकर उसका पीछा करता हूँ। और उसके बाद उस आदमी ने कहा अच्छा वो किस तरफ़ भागा है? और विक्रम ने कहा, वो उस दिशा में भागा है, अंधेरे में कहीं गायब सा हो गया, नज़र ही नहीं आया कि आखिर कहाँ गया। और ये बात सुनकर वो जो गाँव वाला था, उसका चेहरा मानो पीला सा पड़ गया और उसे गाँव वाले ने कहा, आप एक काम करिए, आप उसे छोड़ दीजिए, अगर वो उस दिशा में भागा है तो छोड़ दीजिए, आप आप उसके पीछे मत जाइए। और ये बात सुनकर विक्रम ने कहा, क्या आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? वो आपके इतने सालों की कमाई को लेकर भागा है और आप कह रहे हैं कि मैं उसे जाने दूँ? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। उसके बाद उस गाँव वाले ने कहा, आप मेरी बात को समझ नहीं रहे हैं, उस दिशा में बहुत बड़ा खतरा है, समझे आप? उस दिशा में एक जंगल है जिसमें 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 वो रहती है और अगर कोई भी उस जंगल में चला जाता है तो वो ज़िंदा नहीं बचता, समझे आप? विक्रम ने पूछा, वो रहती है? मतलब क्या है आपका, कौन रहती है? उसके बाद उस गाँव वाले ने कहा, yakshini. कहते हैं कि बहुत सालों पहले हमारे गाँव में एक आदमी आया था और वो आदमी दिखने में बहुत ही ज़्यादा अजीब था। उस आदमी को देखकर हमारे जो दादा परदादा थे वो बहुत ही ज़्यादा डर गए, क्योंकि उसके लंबे लंबे बाल थे और उसका पूरा शरीर तकरीबन सात से आठ फुट का था, जो कि एकदम बिल्कुल भी नॉर्मल हाइट नहीं थी। और हमारे जो दादा परदादा थे वो उस आदमी को भगाने लगे और वो आदमी भागते भागते उस जंगल में चला गया। कहते हैं कि वहां पर उसने कोई साधना करी, लेकिन वो साधना को पूरा नहीं कर पाया। बीच में ही उससे कोई गलती हो गई और उसकी साधना से वहां पर एक yakshini आई। लेकिन जैसे ही साधना में गलती हुई तो उस yakshini ने उस आदमी को जान से मार दिया। तब से वो yakshini वहीं पर उस जंगल में रहती है और जो कोई भी उस जंगल में जाता है तो वो वापस जिंदा लौट कर नहीं आता। विक्रम ने जब ये सारी बातें सुनी तब विक्रम ने कहा, देखिए आप जो कुछ भी कह रहे हैं मुझे उन बातों में सच्चाई नजर नहीं आ रही है। अब इन सभी बातों को आप दरकिनार करिए और हवलदार तुम मेरे साथ चलो, अभी हम उसे पकड़ लेंगे, ज्यादा दूर नहीं गया होगा। और जैसे ही विक्रम उस तरफ जा रहा था तभी उस गांव वाले ने कहा, देखिए साहब, मैं आपको उस उस जंगल में नहीं जाने दूंगा, क्योंकि क्योंकि आप आए हैं तभी हम शांति से रह पा रहे हैं। अगर मेरी कमाई चली गई तो चली गई, कोई बात नहीं, कुछ देर कम रोटी खा लूंगा, लेकिन आपको कुछ नहीं होना चाहिए। अगर आपको कुछ हो गया तो पहले जैसे हर कोई घुट घुट कर जिएगा और ऐसा मैं बिल्कुल नहीं चाहता। आप उस जगह मत जाइए, आप उस जगह मत जाइए। और उसके बाद विक्रम ने कहा, ठीक है, तुम कहते हो तो मैं नहीं जाता, लेकिन आगे से ख्याल रखना अपने घर के आसपास, ठीक है? अगर वो वापस दिखे तो मुझे जरूर से फोन करना, मेरा नंबर ले लो। उसके बाद विक्रम ने उस आदमी को अपना नंबर दिया और उसे वहां से भेजा। उस हवलदार ने कहा, तो साहब क्या अब हम वहां पर नहीं जाएंगे? और विक्रम ने कहा, हम जाएंगे। यह तो मैं इस आदमी को ऐसे ही कह रहा था ताकि अपने घर चला जाए और इसकी बात भी रह जाए। चलो चलते हैं, ज्यादा दूर नहीं गया होगा वो। और हवलदार और विक्रम दोनों उस दिशा में जाने लगे जहां पर वो चोर गायब हुआ था। अंधेरा बहुत ही ज्यादा था, इसलिए विक्रम ने एक टॉर्च जलाई और उस हवलदार के पास भी एक टॉर्च थी। टॉर्च की रोशनी में वो दोनों आगे बढ़ने लगे और तकरीबन 500 मीटर दूर जाने के बाद उन्हें एक जंगल नजर आया जो बहुत ही ज्यादा घना और डरावना नजर आ रहा था। उस जंगल को देखकर उस हवलदार ने कहा, सर मुझे तो लगता है ये वही जंगल है जिसके बारे में वो आदमी बात कर रहा था। और उसके बाद विक्रम ने कहा, हाँ, लेकिन उसकी बातों में बिल्कुल भी सच्चाई नहीं थी और हो सकता है गांव में रहता है तो उसकी सोच पुरानी है। खैर, हम तो पढ़े लिखे हैं, हमें तो हकीकत में और बकवास में फर्क करना पता है। तो चलो चलते हैं इसके अंदर। ये कहकर विक्रम और वो हवलदार दोनों उस जंगल में घुस गए और वो दोनों उस चोर की तलाश करने लगे। उसके बाद उस हवलदार ने कहा, सर, ये जंगल तो बहुत ही ज्यादा भयानक और डरावना है। मुझे तो लगता है सारे अपराधी यहीं पर छुपकर रहते होंगे। और उसके बाद विक्रम ने कहा, हाँ, तुम ये बात बिल्कुल ठीक कह रहे हो, क्योंकि गांव के लगभग हर इंसान के मन में इस जंगल को लेकर डर है और कोई भी इस जंगल में आना नहीं चाहता। तो हो सकता है सभी अपराधी इसी बात का फायदा उठाते हो और इसी जंगल में रहते हो। अब हमें और आगे चलना चाहिए। विक्रम ने अपनी गन को निकाला ताकि अगर मामला बिगड़े तो वो मामले को संभाल पाए, और वो जंगल में अंदर जाने लगा। तभी उसे किसी के कदमों की आवाज सुनाई और विक्रम ने वहीं पर गोली चलाई। गोली चलाने का कोई फायदा नहीं हुआ, बस गोली की आवाज जो थी वो पूरे जंगल में गूंज गई। उसके बाद वो जो हवलदार था उसने कहा, सर, मुझे तो लगता है हमें उस आवाज का पीछा करना चाहिए। वो चोर हो ना हो यहीं कहीं होगा। उसके बाद क्या था, विक्रम और वो हवलदार उन कदमों का पीछा करने लगे, लेकिन उन्हें कोई भी नजर नहीं आ रहा था। वो बस कदमों की आवाज सुनकर अंदाजे में भाग रहे थे। विक्रम और वो हवलदार काफी फुर्ती के साथ कदमों की आवाजों का पीछा कर रहे थे। तभी अचानक से उनके साथ कुछ ऐसा हुआ जिसके बारे में ना ही उस हवलदार ने सोचा था, ना ही विक्रम ने। अभी तक जो आवाज सिर्फ एक ही डायरेक्शन से आ रही थी वो अचानक से अलग-अलग डायरेक्शन से आने लगी। और उस हवलदार ने कहा, सर, अभी तक तो सिर्फ एक ही डायरेक्शन से कदमों की आवाज आ रही थी, लेकिन अब तो लेफ्ट राइट दोनों डायरेक्शन से आ रही है, अब क्या करें? और उसके बाद विक्रम ने कहा, करना क्या है, मुझे तो ऐसा लगता है यहां पर एक नहीं बल्कि दो अपराधी हैं और वो भाग रहे हैं। एक काम करते हैं, तुम उस डायरेक्शन में जाओ और मैं इस डायरेक्शन में जाता हूं, ठीक है? चौकन्ने रहना, अगर कुछ भी जरूरत पड़े तो तुरंत आवाज लगा देना, ठीक है? और उसके बाद उस हवलदार ने हाँ में सर हिलाया और वो अलग डायरेक्शन में भागा। उसी के साथ विक्रम ने भी कोई समय को वेस्ट नहीं किया, वो भी दूसरे डायरेक्शन में भागा। वो दोनों कदमों की आवाजों का पीछा करने लगे और विक्रम ने तो ठान रखी थी कि जो कोई भी है उसे वो पकड़ कर ही रहेगा। वो हवलदार भाग भाग कर काफी ज्यादा थक गया था, लेकिन वो उस शातिर चोर को पकड़ना चाहता था, इसलिए वो रुकने का नाम नहीं ले रहा था। तभी अचानक से कदमों की जो आवाजें थी वो उसे सुनाई देना बंद कर गई और वो हवलदार काफी ज्यादा घबरा गया। वो सोच रहा था कि कहीं वो चोर उसके चंगुल से भाग तो नहीं गया, और इसीलिए उसके माथे पर पसीना आ गया। वो आसपास देखने लगा और एक जगह खड़े होकर तेज तेज सांस लेने लगा।
तभी अचानक से वहां पर एक ठंडी हवा चली जो उस हवलदार को छू कर निकली और ये हवा जो थी वो बहुत ही ज्यादा ठंडी थी। उस हवलदार ने एक जगह खड़े होकर तेजी से सांसें ले लेकर चारों तरफ नजरें घुमाई, लेकिन उसे वहां पर सिर्फ घने घने पेड़ों के अलावा कुछ नजर नहीं आ रहा था। उसने अपनी टॉर्च की रोशनी हर जगह बिखेरी, लेकिन उसे सुनसान जंगल के अलावा कुछ नहीं मिला। तभी अचानक से उसने महसूस किया जैसे उसके पीछे से कोई निकला है और उसने घबराकर पीछे देखा तो उसके पीछे कोई भी नहीं था। अब वो हवलदार थोड़ा सा तो घबरा गया था, लेकिन उसने अपनी हिम्मत अभी भी नहीं हारी और उसने आवाज लगाकर कहा, देखो तुम जो कोई भी हो बाहर आ जाओ, वरना मारे जाओगे। और मुझे पता है कि तुम वही चोर हो जो गांव से चोरी करके भागा है। अगर तुम अभी आ जाओगे तब बच जाओगे, वरना अगर मैंने तुम्हें पकड़ा तो पक्का गोली मारूंगा। और ये कहकर वो हवलदार चारों तरफ देखने लगा। उसे ये लग रहा था कि वो चोर डरकर बाहर आ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तकरीबन पांच मिनट वहीं खड़े रहने के बाद भी कोई भी जवाब नहीं आया और अचानक से उस हवलदार की नजर एक पेड़ पर गई और उस पेड़ पर उसने एक साए को देखा और वो साया बहुत ही ज्यादा काला था। ऐसा लग रहा था जैसे कोई परछाई खड़ी है, लेकिन वो परछाई किसकी थी ये समझ नहीं आ रहा था। उसने आसपास देखा कि आखिर ये परछाई है किसकी। अगर परछाई नजर आ रही है तो जिसकी भी ये परछाई है वो भी नजर आना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा था। उस हवलदार को लगा कि उसे विक्रम को बुलाना चाहिए और वो विक्रम को बुलाने के लिए आवाज लगाने ही वाला था। उससे पहले ही उसने महसूस किया कि वो परछाई उस पेड़ से कहीं गायब हो गई है और अब उस हवलदार को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसे क्या कहना चाहिए विक्रम को, क्योंकि अगर वो कहता कि उसने एक ऐसी परछाई को देखा है जो पेड़ पर खड़ी थी, लेकिन वो परछाई किसकी थी ये पता नहीं चला, तब विक्रम पक्का उसे डांटता। अब ना ही उस हवलदार को कदमों की आवाजें सुनाई दे रही थी, ना ही उसे समझ आ रहा था कि आखिर उसे क्या करना है। इसलिए मजबूरन वो खाली हाथ विक्रम की तरफ वापस जाने लगा। लेकिन जैसे ही वो विक्रम की तरफ जाने के लिए मुड़ा और कुछ ही कदम चला, वैसे ही उसके कंधे पर पीछे से किसी ने हाथ रखा और जैसे ही वो हाथ उस हवलदार के शरीर को टच किया तो वो हवलदार घबराकर पीछे मुड़कर देखने लगा। उसका पूरा शरीर पसीने से तरबतर हो गया और उसकी आंखें बड़ी बड़ी हो गई, क्योंकि उसके सामने वही काला साया खड़ा था जो अभी थोड़ी देर पहले उसने पेड़ पर देखा था। और ये देखकर उसकी आंखें जो थी वो मानो खौफ से बाहर आ ही गई थी। उसने आसपास नजरें घुमाई और ये पता लगाने की एक बार फिर से कोशिश करी कि आखिर ये साया है किसका, क्योंकि अगर साया नजर आ रहा है तो ये जिसका भी साया है वो भी यहीं कहीं होना चाहिए। लेकिन चारों तरफ उसने देखने के बाद भी उसे कुछ नजर नहीं आया। उसने उस काले साए को देखा तो इतना तो समझ आ रहा था कि ये काला साया किसी लड़की का है। और उस हवलदार ने घबराती हुई आवाज में कहा, सर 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 सर। उसके बाद वो जो हवलदार था वो अपनी पूरी जान लगाकर चीखा और विक्रम ज्यादा दूर नहीं था, उसे आवाज सुनाई दे गई। उसके बाद वो बहुत ही ज्यादा घबरा गया। उसे लगा कि शायद कोई भारी मुसीबत आ गई है, इसलिए वो हवलदार चिल्ला पड़ा है। इसलिए विक्रम ने अपनी बंदूक निकाली और वो और वो उस हवलदार के पास आने लगा लगा और थोड़ी देर बाद ही वो जंगल के काफी अंदर आ गया, लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो हवलदार है कहां पर। उसने आवाज लगाई, कहां पर हो? हेलो, अरे सुनाई दे रहा है? मैं यहीं पर हूं, कहां हो? कुछ तो इशारा करो। लेकिन बदले में कोई जवाब नहीं आया। उसके बाद विक्रम ने अपना फोन निकाला और उस हवलदार का नंबर मिलाया तो रिंग तो जा रही थी, लेकिन सामने से कोई फोन नहीं उठा रहा था और ये बात बहुत ही ज्यादा चिंताजनक थी। उसने दो तीन बार कॉल ट्राई किया, लेकिन कॉल किसी ने नहीं उठाया और उसने लास्ट टाइम जैसे ही कॉल ट्राई किया तो किसी ने सामने से कॉल उठाकर कहा, हाँ सर, मैं यहीं पर हूं, बिल्कुल सुरक्षित, आप मेरे पास आ जाइए। और उसके बाद विक्रम ने कहा, अरे भाई तू है कहां पर, पहले ये तो बता, तभी तो आऊंगा। उसके बाद उस हवलदार ने उस विक्रम को डायरेक्शन बताई और उसी डायरेक्शन को फॉलो करते हुए विक्रम उस हवलदार के पास आ गया। विक्रम ने कहा, अरे तुम चिल्लाए क्यों थे, कुछ हुआ है क्या? जिसके जवाब में उस हवलदार ने कहा, नहीं सर, वो असल में मैं थोड़ा डर गया था, अचानक से किसी चीज पर पैर पड़ गया था, इसलिए मैं चिल्ला पड़ा, बाकी कोई बात नहीं है। और उसके बाद विक्रम ने कहा, क्या तुम डर गए थे? तुम्हारा दिमाग खराब है और तुम पुलिस में नौकरी कर रहे हो और ऐसी चीजों से डर जाते हो? आह, मुझे ये उम्मीद नहीं थी तुमसे। खैर, कुछ पता चला कि आखिर वो जो कदमों की आवाजें थी वो किसकी थी और कहां गया वो?
जिसके जवाब में उस हवलदार ने कहा, अरे साहब, जाने दीजिए ना, इतना पीछा तो कर लिया, अब पता नहीं कहाँ चला गया वो, मुझे पता नहीं चला। बस अचानक से कदमों की आवाज़ें आना बंद हो गई। और उसके बाद विक्रम ने चिल्लाते हुए कहा, क्या? क्या मैं एक जिम्मेदार पुलिस वाले से बात कर रहा हूँ? हाँ? तुम इतनी आसानी से कैसे पल्ला झाड़ सकते हो? वो किसी की सालों की कमाई लेकर भागा है। हाँ? वो विक्रम ये सारी बातें बोल ही रहा था, तभी उसे एक बहुत ही गंदी और भयानक बदबू आई, जिसे सूंघ कर वो एकदम परेशान हो गया। विक्रम ने कहा, छी, ये ये बहुत गंदी बदबू, ये कहाँ से आई? ये तो बहुत भयानक बदबू है, जैसे कुछ सड़ रहा, तुम्हें आ रही है क्या? और उसके बाद उस हवलदार ने कहा, क्या बदबू? नहीं तो सर, मुझे तो कोई बदबू नहीं आ रही। हाँ, अब इतना बड़ा जंगल है, कोई जानवर मर गया होगा, उसी की लाश सड़ रही होगी। मैं तो कहता हूँ चलिए चलते हैं वापस पुलिस स्टेशन। और विक्रम ने गुस्से भरी आँखों से उस हवलदार को देखा और विक्रम ने कहा, तुम क्या सिर्फ़ हराम की सैलरी खाने के लिए आते हो? हाँ, एकदम बेफिक्र होकर चलिए सर पुलिस स्टेशन। अगर तुम्हें ज़्यादा पुलिस स्टेशन में बैठने का शौक है तो मुझे बता दो, पुलिस स्टेशन तुम्हारा घर नहीं है। मैं तुम्हें सस्पेंड करवा दूँगा, आराम से घर पर बैठना, समझे तुम? उसके बाद उस हवलदार ने कहा, अरे साहब, आप तो बेफिक्र हो जाइए सबसे पहले। आप तो इतनी चिंता करते हैं जैसे सारी टेंशन आपको ही है। अरे पकड़ लेंगे, जो कोई भी था चोर, एक ही तो चोर था। हाँ, जाने दीजिए, चलिए चलते हैं। और उसके बाद विक्रम ने कहा, तुम्हें तो मैं बाद में देख लूँगा, पहले यह पता लगाना ज़रूरी कि आखिर ये बदबू आ कहाँ से रही है। उसके बाद विक्रम ने अपनी पॉकेट में हाथ डाला और अपना रुमाल निकाला। उसके बाद उसने अपना पूरा आधा फेस कवर किया ताकि उसे बदबू ना आए। और उसके बाद जब उसने अपना फेस कवर किया तब भी थोड़ी बहुत बदबू आ रही थी और उसी बदबू का पीछा करते करते वो आगे बढ़ने लगा। वो हवलदार बार बार यही की बात कह रहा था, सर जाने दीजिए ना, चलते हैं ना पुलिस स्टेशन, यहाँ पर वैसे भी अब कुछ नहीं मिलने वाला, कोई लाश होगी, सड़ रही होगी छोटी मोटी, जाने देते हैं। और उसके बाद वो जो विक्रम था वो बस उस हवलदार की बातों को इग्नोर कर रहा था और आगे बढ़ रहा था। वो काफ़ी आगे पहुँचा और वो हवलदार भी विक्रम के पीछे पीछे था। तभी अचानक से विक्रम का पैर किसी गीली और चिपचिपी सी चीज़ पर पड़ा और वो चीज़ बहुत ही ज़्यादा घिनौनी थी। जैसे ही विक्रम ने नीचे देखा तो उसकी आँखें खौफ से बाहर आ गई। उसने देखा कि वो एक लाश पर खड़ा है जिसका सर गायब है और उसका जो पूरा खून है वो विक्रम के जूते पर लग गया है।
उसने जब उस लाश के कपड़े देखे तब उसे याद आया कि वो जो चोर था जो गांव से चोरी करके भागा था, उसने भी यही कपड़े पहने थे, जिसका मतलब साफ साफ यही था कि ये उसी चोर की लाश है। लेकिन इस चोर को वो भी इतनी बुरी तरह से मारा किसने, ये एक बहुत बड़ा सवाल था। विक्रम ने चिल्लाते हुए कहा, देखो ये कोई जानवर की लाश है, बताओ ये किसी जानवर की लाश दिखती है तुम्हें? बेवकूफ कहीं के, पता नहीं, लेकिन लेकिन अभी और बदबू आ रही है किसी अलग डायरेक्शन से, ये शायद उस डायरेक्शन से आ रही है, वहां पर भी जाके देखना पड़ेगा। अब चुपचाप चलो मेरे पीछे, वरना सस्पेंड करवा दूंगा। और उसके बाद वो जो हवलदार था वो विक्रम के पीछे पीछे जाने लगा और थोड़ी दूर चलते ही विक्रम ने जो कुछ भी देखा उसे देखकर विक्रम के पूरे पैर सुन्न पड़ गए और उसका दिमाग काम करना बंद कर गया। ऐसा लग रहा था जैसे अभी विक्रम को हार्ट अटैक आ जाएगा और उसकी मौत हो जाएगी। उसने देखा कि उसकी आंखों के सामने उसी हवलदार की लाश पड़ी थी और उसका सर भी गायब था और उस हवलदार का खून जो था वो कई मीटर के दायरे में फैला हुआ था। और अगर यह हवलदार की लाश है तो अभी तक जो उसके साथ घूम रहा था वो कौन था? यही सोचते हुए विक्रम ने पीछे मुड़कर देखा तो उसने उसी हवलदार को अपने पीछे पाया और वो हवलदार पागलों की तरह हंसने लगा। उस हवलदार को पागलों की तरह हंसता हुआ देखकर विक्रम ने अपनी बंदूक निकाली और घबराते हुए कहा, कौन हो तुम? कौन हो तुम? बताओ जल्दी कौन हो तुम? और अचानक से उस हवलदार की जो आवाज थी वो किसी लड़की की आवाज में बदल गई और वो एक लड़की की तरह हंसने लगा। ये बात बहुत ही ज्यादा डरावनी थी और अचानक से कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर विक्रम मानो बेहोशी हो गया। उस हवलदार का जो पूरा शरीर था वो चेंज होने लगा। उसके शरीर में अजीब अजीब बदलाव आने लगे और उसका शरीर हूबहू विक्रम जैसा हो गया। विक्रम को यकीन नहीं हो रहा था कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। वो अपने आप को अपने सामने देख रहा था। विक्रम ये सारी चीजें बर्दाश्त नहीं कर पाया और उसकी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। और जैसे जैसे उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था, उसके कानों में सिर्फ एक हंसी की आवाज सुनाई दे रही थी जो किसी लड़की की थी। और उस हंसी की आवाज को सुनते हुए विक्रम जमीन पर धड़ाम से गिरा और वो बेहोश हो गया।
हर तरफ सिर्फ शांति थी, कहीं पर भी किसी भी तरह की कोई भी आवाज का नामो निशान नहीं था। विक्रम बेसुध लेटा हुआ था, उसके शरीर में बिल्कुल भी जान नहीं थी। धीरे धीरे उसके शरीर में जान आना शुरू हुई और उसे होश आने लगा। उसकी आंखें जब धीरे धीरे खुली और उसे होश आया तो उसने जब अपने आसपास नजर घुमाई तो उसने देखा कि वो जहां पर बेहोश हुआ था वहां पर वो नहीं था। वो एक गुफा में था, जो गुफा पूरी पत्थरों से बनी हुई थी। ऐसा लग रहा था वो गुफा किसी पहाड़ में बनी हो। और उसके बाद विक्रम उठा तो उसके सर में हल्का सा दर्द था और उसने अपने आसपास देखा तो उसे कोई नजर नहीं आया। वो यही सोच रहा था कि आखिर उसे यहां पर लेकर कौन आया। फिर उसे लगा कि हो सकता है उसने जिस काले साए को देखा था वही उसे यहां पर लेकर आया हो। और तभी उसे किसी के कदमों की आवाज सुनाई दी, जैसे वहां पर कोई आ रहा हो। विक्रम ने जानबूझकर झूठ मूठ में बेहोश होने का नाटक किया, क्योंकि वो देखना चाहता था कि आखिर उसे उस गुफा में कौन लेकर आया था। उसने अपनी थोड़ी सी आंख खोली और देखा तो उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ। उसने देखा कि एक बहुत ही लंबे कद का आदमी, जिसकी उम्र बहुत ज्यादा थी, वो उसके सामने खड़ा था। और उस आदमी ने कहा, ये नाटक करने का कोई फायदा नहीं है, अपनी आंखें खोलो, मैं जानता हूं तुम होश में आ चुके हो। जब ये बात विक्रम ने सुनी तब उसने अपनी आंखें खोली और वो उठ के खड़ा हो गया। उसने अपनी बंदूक निकालने की कोशिश करी तो उसने देखा कि उसकी बंदूक उसके पास नहीं थी। उस लंबे कद के आदमी ने कहा, क्या ढूंढ रहे हो? आत्मरक्षा के लिए अपना हथियार? चिंता मत करो, तुम्हारा हथियार वहां पड़ा हुआ है। और उसके बाद विक्रम ने सामने देखा तो उसकी बंदूक वही कोने में पड़ी हुई थी। और विक्रम ने कहा, कौन हो तुम और तुम मुझे यहां लेकर क्यों आए हो? और उसके बाद उस लंबे कद के आदमी ने कहा, मैं तुम्हें यहां क्यों लेकर आया हूं? तुम ये पूछ रहे हो, तुम्हें पता भी है आखिरी टाइम जब तुम होश में थे तो तुम्हारे साथ क्या हुआ था? उसके बाद विक्रम ने अपना सर पकड़ते हुए कहा, ज्यादा कुछ याद नहीं, लेकिन जो कुछ भी था बहुत भयानक था। मेरे साथ जो हवलदार था उसकी लाश देखी मैंने, और जिस चोर को पकड़ने के लिए मैं उस जंगल में गया था उस चोर की भी लाश देखी मैंने, और एक काला सा साया और किसी लड़की की हंसने की आवाज, इससे ज्यादा कुछ याद नहीं। और उसके बाद उस लंबे कद के आदमी ने कहा, मुझे पता ही था। खैर अब तुम आराम करो, तुम्हें आराम की बहुत जरूरत है। इतने लंबे समय से तुम बेहोश पड़े थे, अब तुम्हारा शरीर कमजोर हो गया है। जैसे ही ये बात विक्रम ने सुनी तब उसने कहा, क्या काफी लंबे समय से? कितने दिन हुए मुझे बेहोश हुए हुए? उसके बाद उस आदमी ने विक्रम की तरफ देखते हुए कहा, पंद्रह दिन बाद तुम होश में आए हो। यह सुनकर विक्रम को अपने कानों पर यकीन नहीं हुआ और विक्रम ने कहा, क्या पंद्रह दिनों बाद मैं होश में आया हूं? ऐसा लग रहा है जैसे जो कुछ भी मेरे साथ घटा वो पिछली रात की बात है। और उस लंबे कद के आदमी ने कहा, जो कुछ भी हुआ उसे सबसे पहले छोड़ो और तुम्हें अब कुछ जरूरी काम करने हैं। तुमने गांव वालों के लिए जो कुछ भी किया था वो बहुत अच्छा किया था। गांव वाले बहुत खुशी खुशी रह रहे थे, लेकिन अब तुम्हारे ना होने की वजह से जो पहले अपराध हो रहे थे वही अपराध फिर से होना शुरू हो गए हैं और अब पहले की तरह गांव का हर व्यक्ति घुट घुट कर जी रहा है। उन्हें तुम्हारी जरूरत है, इसलिए सबसे पहले तुम अपने शरीर को आराम दो और ये दवाई पियो, तुम जल्दी ठीक हो जाओगे। उस आदमी ने विक्रम की तरफ एक कटोरा बढ़ाया और उस कटोरे में कुछ तरल पदार्थ था। उसके बाद उस आदमी ने कहा, ये लो, इसे पी लो, इसे पी के तुम ठीक हो जाओगे। और विक्रम ने कहा, मैं तुम्हारा भरोसा कैसे कर लूं? हो सकता है इसमें तुमने कुछ गलत जहर वगैरह मिलाया हो। और ये बात सुनकर उस आदमी ने हंसते हुए कहा कि अगर मैं तुम्हें मारना ही चाहता तो तुम्हारे होश में आने का इंतजार ही क्यों करता? मैं तुम्हें वहां पर मरने के लिए छोड़ भी सकता था और वो yakshini तुम्हें काफी अच्छे से मौत के घाट उतारती, या तो तुम जब बेहोशी में थे तब भी मैं तुम्हें मार सकता था, लेकिन देखो तुम जिंदा हो। ये सारी चीजें किस तरफ इशारा करती हैं? मैं भरोसे लायक हूं, चिंता मत करो, पियो इसे। और उसके बाद भरोसा करके विक्रम ने उस कटोरे में जो तरल पदार्थ था उसे पी लिया और उसे पीने के बाद उसे अपने शरीर में थोड़ी ताकत महसूस हुई और वो थोड़ा अच्छा महसूस करने लगा।
विक्रम ने उस आदमी से पूछा, ये सब तो ठीक है, लेकिन तुम अपने बारे में तो कुछ बताओ, तुम हो कौन और तुम क्या जानते हो उस जंगल के बारे में, और जिसने मुझे मारने की कोशिश करी वो कौन थी? उसके बाद उस आदमी ने कहा, अभी ये सब सवाल जवाब करने का वक्त नहीं है। सबसे पहले जो तुम्हारी जिम्मेदारियां हैं उन्हें निभाओ, ठीक है? गांव में सभी लोग तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। रही बात उस जंगल की, तो उसे बाद में देखेंगे। मैं यहीं रहता हूं, ठीक है? जब भी तुम्हारा मन करे तुम यहां आ सकते हो, लेकिन याद रखना अकेले आना, किसी को लेकर नहीं। उसके बाद विक्रम ने कहा, ठीक है, तुमने मेरी जान बचाई है, इतनी बात तो मैं तुम्हारी मान ही सकता हूं। अब यहां से बाहर निकलने का रास्ता क्या है? उसके बाद वो जो आदमी था वो विक्रम को लेकर उस गुफा से बाहर निकला और उस आदमी ने कहा, ये देखो, ये रास्ता जा रहा है तकरीबन एक किलोमीटर दूर। यहां पर जब तुम चलते जाओगे तब तुम्हें रास्ता नजर आ जाएगा, मेन रोड। वहां से तुम अपने पुलिस स्टेशन की तरफ जा सकते हो। उसके बाद विक्रम ने कहा, ठीक है। विक्रम ने जैसे तैसे अपने आप को संभाला, थोड़ी बहुत ताकत तो उसके शरीर में आई गई थी। उसके बाद वो चलता हुआ मेन रोड पर पहुंचा। उसके बाद वो पुलिस स्टेशन में आया। विक्रम को देखकर पुलिस स्टेशन में जितने भी पुलिस वाले थे सब हैरान हो गए और अपनी सीट से खड़े हो गए। किसी को भी अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। और विक्रम ने कहा, क्या हुआ, ऐसे क्या देख रहे हो? इतने लंबे समय बाद आया हूं, मरा नहीं हूं। और उसके बाद सभी जो पुलिस वाले थे उन्होंने सैल्यूट किया और सभी ने पूछा, सर आप तो पंद्रह दिनों तक गायब थे, हमने पूरा जंगल छान मारा, आपका कोई नामो निशान नहीं मिला, हमें तो लगा कि आप इस दुनिया में नहीं है। और उसके बाद विक्रम ने कहा, चिंता मत करो, इतनी जल्दी नहीं मरने वाला मैं। सबसे पहले हमारा जो गांव है उसे देखो, वहां पर कोई अपराध तो नहीं हुआ। और फिर विक्रम ने जब ये बात बोली तब सभी पुलिस वालों ने अपने मुंह जो थे उन्हें लटका लिए और विक्रम समझ गया कि कुछ ना कुछ गलत हो रहा है। और विक्रम ने चिल्लाते हुए कहा, मैं कुछ दिनों के लिए गायब क्या हुआ, तुमने तो सारी शांति खराब कर दी, चलो गाड़ी लेकर। विक्रम के ना होने से उसके इलाके में अपराध फिर से बढ़ गए थे और गांव वाले फिर से परेशान हो गए थे। हर कोई यही सोच रहा था कि विक्रम की मौत हो गई है और अब वो वापस उसी चंगुल में फंस गए हैं जिस चंगुल में पहले फंसे थे।
विक्रम अपने साथी कर्मियों के साथ वापस वहां पर आया और गांव वाले विक्रम को वापस देखकर एकदम हैरान हो गए और सभी लोग बहुत खुश हुए। विक्रम ने वापस अपनी ड्यूटी को संभाला और जितने भी अपराध हो रहे थे, जितने भी अपराधी थे वहां पर, सबको अंदर कर दिया और कई अपराधियों को मौत के घाट उतार दिया, जिसकी वजह से विक्रम का खौफ अपराधियों में एक बार फिर से बन गया और अपराध फिर से कम हो गए। अपराधों को खत्म करना विक्रम के लिए बड़ी बात नहीं थी, लेकिन उसके लिए बड़ी बात यह थी कि अब वो पता कैसे लगाएगा कि आखिर उस जंगल में चल क्या रहा है, और उसे जवाब भी देना था क्योंकि एक हवलदार की मौत हो चुकी थी और उसकी मौत कैसी हुई, ये सभी चीजें नॉर्मल इंसानों को समझाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल था विक्रम के लिए। लेकिन उसे ये पता था कि अगर वो सारी बातें सच सच बताएगा तो उसकी बातों पर कोई यकीन नहीं करेगा, इसलिए उसने बता दिया कि जब वो हवलदार और विक्रम दोनों उस जंगल में चोर को पकड़ने के लिए गए थे, तब चोर और हवलदार में हाथापाई हो गई। विक्रम सही समय पर वहां पहुंच पाता इससे पहले ही उस बहादुर हवलदार ने उस चोर को मार दिया, लेकिन हवलदार को भी साथ में चोट लग गई और दोनों की वहीं पर मौत हो गई। उसके बाद ये जो हवलदार वाला जो मैटर था ये तो जैसे तैसे क्लोज हो गया, लेकिन विक्रम के अंदर एक आग लगी हुई थी क्योंकि उसका एक सिपाही मरा था और विक्रम को उसका बदला चाहिए था। उसके जीवन में अजीब अजीब चीजें होना शुरू हो गई थी। जब भी वो रात में सोता था तो उसे रात में अजीब अजीब से सपने आते थे कि वो उसी जंगल में है और उसे वही लड़की के हंसने की आवाजें सुनाई दे रही हैं। एक बार, दो बार, तीन बार ये सपना आया, लेकिन विक्रम को रोज ये सपना आने लगा। वैसे तो विक्रम ने बड़े बड़े केसेस को सॉल्व किया था और बड़े बड़े अपराधियों को पकड़ा था, लेकिन अब जो कुछ भी उसके साथ हो रहा था वो उसकी समझ के बाहर था। उसे चारों तरफ सिर्फ अंधेरा नजर आ रहा था, लेकिन उस अंधेरे में उसके पास एक उजाले का स्रोत भी था और वो था वही आदमी जिसने उसे बचाया था। उसके बाद विक्रम ने फैसला किया कि वो उस आदमी की गुफा के पास जाएगा और उस आदमी से मिलकर कई सारे सवाल करेगा और उसे जवाब लेगा और आगे तय करेगा कि उसे क्या करना है। रात के वक्त विक्रम छुप छुपा कर वापस उसी जगह पर गया, उस गुफा के पास, और उसने आवाज लगाई, मैं हूं विक्रम, मैं तुमसे मिलने आया हूं। तुमने कहा था ना कि मैं जब चाहूं तुमसे मिलने के लिए आ सकता हूं। अब जरा बाहर आओ।
जब विक्रम ने आवाज लगाई तो सामने से कोई जवाब नहीं आया और विक्रम ने सोचा कि चलो अंदर चलकर देखते हैं, और वो अपना कदम आगे बढ़ा ही रहा था तभी उसके कंधे पर किसी ने हाथ रखा और उसने पीछे मुड़कर देखा तो उसे अपनी मुंडी ऊपर घुमानी पड़ी, क्योंकि साढ़े सात फुट का वही आदमी उसके सामने खड़ा था। और उस आदमी ने कहा, बहुत जल्दी आ गए, मुझे पता ही था कि तुम आने वाले हो, चलो अब अंदर। उसके बाद वो आदमी और विक्रम उस गुफा के अंदर चले गए और विक्रम ने कहा, अब तुम मुझे बताओ कि आखिर उस जंगल में क्या हो रहा है और वो सब कैसे रोका जा सकता है, क्योंकि जो कुछ भी हो रहा वो तो मेरे समझ के बाहर है। उसके बाद उस आदमी ने कहा, जो कुछ भी उस जंगल में उस रात तुमने देखा वो आज से नहीं, कई सौ सालों से चला आ रहा है। कई सौ साल पहले उस जंगल में किसी ने yakshini की साधना करी थी और उसे सिद्ध करने की कोशिश करी थी, लेकिन उसकी साधना से वो yakshini यहां आ तो गई, लेकिन उसके बाद उस साधक से कुछ गलतियां हो गई, जिसके बाद उस yakshini ने उस साधक को जान से मार दिया और उसकी जो खून की प्यास थी वो बुझी नहीं। अधूरी साधना से वो yakshini बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ गई और उसके बाद से जो कोई भी उस जंगल में गया उस yakshini ने उसे जान से मार दिया, लेकिन उसका गुस्सा अभी भी शांत नहीं हुआ है। जब विक्रम ने यह बात सुनी तब विक्रम ने कहा, ऐसा कुछ तो वो गांव वाला भी बता रहा था। उस गांव वाले ने भी बताया था कि कई सौ साल पहले इस गांव में एक आदमी आया था और उस आदमी ने जंगल में साधना करी थी। उसके बाद उस आदमी ने कहा, वो मैं ही था। ये बात सुनकर विक्रम जो था वो एकदम चौंक गया और उसने कहा, क्या तुम्हारी उम्र कितनी है? और फिर उस आदमी ने कहा, मुझे याद नहीं। उसके बाद विक्रम ने कहा, लेकिन वो गांव वाला तो बता रहा था कि जो आदमी यहां इस गांव में आया था उसी ने साधना करी थी, इसका मतलब तुम ही वो साधक थे, लेकिन तुम तो जिंदा हो। उसके बाद उस आदमी ने कहा, नहीं, मैंने कोई साधना नहीं करी थी, मुझे पता था कि वहां पर कोई साधना करने वाला है और उसी साधना को मैं रोकने के लिए उस जंगल में गया था। उस समय जो राजा था जिसके अंडर में ये गांव आता था, उसी ने साधना करी थी और मैं इस साधना को रोकना चाहता था, क्योंकि मुझे पता था कि ये साधना बहुत मुश्किल है, कोई आम इंसान इसे अंजाम नहीं दे सकता और अगर कोई गलती हुई तब कई सारे लोगों की जान मुश्किल में आ जाएगी। लेकिन मैं साधना रोकने में नाकामयाब हो गया। वो राजा साधना शुरू करे उससे पहले ही मुझे उसे रोकना था, लेकिन मैं काफी लेट हो गया। उस राजा ने साधना को शुरू कर दिया था जब मैं वहां पहुंचा।
मैं बीच में उसकी साधना को नहीं रोक सकता था, क्योंकि बात वही पड़ती। उस राजा ने पूरी साधना को काफ़ी अच्छे से किया। उसने yakshini को यहाँ बुला भी लिया, लेकिन आखिर में उसने कई सारी गलतियाँ कर दी, जिसकी वजह से वो खुद मारा गया और मुझे अपनी जान बचाकर वहाँ से भागना पड़ा। विक्रम ने कहा, एक मिनट एक मिनट, ये सब तुम क्या बोल रहे हो? राजा, ये साधना, yakshini, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा, मेरे सर के सब कुछ ऊपर से जा रहा है। लेकिन तुम्हें पता कैसे चला कि वो राजा उस जंगल में साधना करने वाला है? और उसके बाद उस आदमी ने कहा, मुझे भविष्य में होने वाली घटनाओं का पहले मालूम हो जाता है। और उसके बाद विक्रम ने कहा, तुम्हारी सारी बातें मुझे दफिया नूसी लग रही हैं। ऐसा भी थोड़ी होता है कि तुम्हें भविष्य में होने वाली घटनाएँ पहले पता चल जाए। और उसके बाद उस आदमी ने कहा, अभी तुम गिरने वाले हो और तुम्हें काफ़ी चोट लगेगी। और उसके बाद विक्रम ने कहा, मैंने यहाँ पर आकर अपना टाइम वेस्ट किया है, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी और मैं कोई और रास्ता ढूंढ लूँगा। पक्का बहुत झोलमाल है। और यह कहकर विक्रम उठा और कुछ ही कदम चला था तो उसका पैर जो था एक पत्थर से टकरा गया और वो मुँह के बल धड़ाम से गिरा, जिसकी वजह से उसके मुँह पर चोट आ गई। और उस आदमी ने कहा, मैंने कहा था ना, तुम गिरने वाले हो, गिर गए। और यह सुनकर विक्रम ने कहा, ये तो कोइंसिडेंस भी हो सकता है, इतने नुकीले पत्थर है यहाँ पर, पता नहीं तुम कैसे रहते हो इस गुफा में। खैर, मैं चलता हूँ। विक्रम की कोई गलती नहीं थी। विक्रम आधुनिक दौर में पैदा हुआ था और वो काफ़ी पढ़ा लिखा भी था, इसलिए उसे ये सारी चीज़ें दफिया नूसी लग रही थी और वो यही सोच रहा था कि ये आदमी भी बकवास कर रहा है और जो कुछ भी उसके साथ जंगल में हुआ उसके पीछे कुछ और माजरा है। जो कुछ भी विक्रम की लाइफ में चल रहा था उसकी वजह से विक्रम की मेंटल हेल्थ पर बहुत बुरा इफ़ेक्ट पड़ा था। वो बहुत ही ज़्यादा शरीर से भी थक गया था। जैसे तैसे वो चलकर मेन रोड पर पहुँचा और उसने सीधा पुलिस स्टेशन में कॉल किया। पुलिस स्टेशन में कॉल कर कर उसने कहा, हेलो, मैं बोल रहा हूँ विक्रम। मैं चाहता हूँ कि तुम जितने भी गाँव हैं हमारे अंडर में हर जगह पेट्रोलिंग करो, कहीं पर कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए और अगर कुछ भी होता है तो तुरंत एक्शन लो और अगर मेरी ज़रूरत पड़ती है तो तुरंत मुझे कॉल करो, ठीक है? उसके बाद सामने से जूनियर कांस्टेबल ने कहा, ठीक है सर, जैसा आप कहें। और उसके बाद विक्रम अपने घर के लिए रवाना हो गया। जब विक्रम अपने घर पहुँचा तो वो हद से ज़्यादा थक गया था और वो जैसे ही बेड पर बैठा तो उसे नींद आने लगी। उसकी थकावट का अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि उसने अपने कपड़े तो छोड़ो, जूते तक नहीं उतारे और वो बेड पर ऐसे ही पड़े पड़े सो गया।
थोड़ी देर बाद ही उसे कुछ अजीब अजीब महसूस होने लगा, जैसे उसके घर में उसके अलावा भी कोई है, और वो बहुत ही ज़्यादा अजीब महसूस कर रहा था। पहले तो उसे लगा कि शायद उसकी तबीयत खराब हो गई है, इसलिए उसे ऐसा महसूस हो रहा है, लेकिन धीरे धीरे चीज़ें और भी ज़्यादा खराब होने लगी। अचानक से किचन का जो वाटर टैप होता है, वो अचानक से खुल गया और पानी गिरने लगा। पानी गिरने की आवाज़ से विक्रम उठा और वो किचन में आया। उसने वाटर टैप को खुला हुआ पाया और उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वाटर टैप अपने आप कैसे खुल गया। उसने फिर सोचा कि चलो, मैं ही खुलकर छोड़ गया हूँगा और उसने वाटर टैप को बंद कर दिया। वो किचन से बाहर निकलकर कुछ ही कदम चला था। अचानक से कुछ बर्तन ज़मीन पर धड़ाम से गिरे और विक्रम ने जैसे ही पीछे देखा तो उसने सारे बर्तनों को ज़मीन पर पाया। अपनी किस्मत को कोसने लगा कि आखिर उसके साथ हो क्या रहा है। जैसे तैसे उसने अपने दिमाग को शांत किया और ठंडा पानी पिया और वो बर्तन को समेटने लगा। तभी अचानक से उसे एक अजीब सी फ्रेगनेंस आई और उस फ्रेगनेंस को सूंघ कर उसने अपने होशो आवाज़ खो दिए। वो कुछ सोच समझ पाता, उससे पहले ही वो ज़मीन पर गिर गया और बेहोश हो गया। जब विक्रम बेहोश था, तब उसके कानों में एक आवाज़ आई। और तभी जब विक्रम ने आँखें खोली तो उसने अपने आप को उसी जंगल में पाया। उसने जब अपने चारों तरफ़ देखा तो उसे अपनी आँखों पर यकीन नहीं हुआ कि अभी अभी वो अपने घर में था। वो अचानक से उस गाँव के पास वाले जंगल में कैसे पहुँच गया। वो उठकर खड़ा हुआ, लेकिन उसके कानों में वो आवाज़ जो थी, वो आना बंद नहीं हुई। वो आवाज़ आती रही और उसके बाद विक्रम ने चारों तरफ़ देखा तो उसे अंधेरे अलावा कुछ नज़र नहीं आ रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। तभी उसने वहाँ पर पायलों की आवाज़ सुनी। ऐसा लग रहा था जैसे कोई पायल पहनकर उसके आसपास चल रहा हो। और विक्रम ने कहा, कौन है? कौन है? बाहर आओ, हिम्मत है तो बाहर आओ। और तभी विक्रम ने देखा कि एक खूबसूरत सी लड़की जिसने साड़ी पहनी हुई है, वो चलती हुई उसके पास आ रही है। वो लड़की दिखने में इतनी ज़्यादा सुंदर थी कि स्वर्ग की अप्सरा भी शर्मा जाए। उस लड़की की खूबसूरती देखकर विक्रम भी हैरान हो गया और विक्रम ने कहा, कौन हो तुम? और यह क्या कर रही हो? और मुझे यहाँ कौन लेकर आया है? जिसके जवाब में उस लड़की ने कहा,
जिससे तुम कुछ दिनों पहले रात में इसी जंगल में मिले थे।
और ये सुनते ही विक्रम ने कहा, क्या तुम वही हो वो काला साया? और उसके बाद उस लड़की ने हाँ में सर हिलाया। विक्रम ने कहा, मुझे किसी बात पर कोई यकीन नहीं हो रहा, मैं यहाँ कैसे आया, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। और उसके बाद उस लड़की ने कहा,
मेरी बात ध्यान से सुनो, इस जंगल से दूर रहना, वरना अच्छा नहीं होगा। अगर जिंदा रहना है तो इस जंगल से हमेशा दूर रहना, वरना तुम्हारे उस साथी हवलदार की तरह तुम्हें भी मौत के घाट उतार दूंगी। समझे तुम? समझे कि नहीं?
विक्रम जो था उसे एक जोर की हवा छू कर गई और विक्रम ने एक छोटी सी लड़की की आवाज सुनी। उस लड़की की उम्र तकरीबन आठ से दस साल होगी और वो लड़की वहां पर खेल रही थी। अचानक से वो yakshini उस लड़की के पास आई और विक्रम ने कहा, ये ये बच्ची कौन है और इस जंगल में क्या कर रही है? और उसके बाद उस yakshini ने कहा,
ये ये यहाँ पर खेलते खेलते, लेकिन अब वापस जाएगी नहीं।
और ये कहकर उस yakshini ने उस बच्ची का गला मोड़ दिया और विक्रम ने जोर से चिल्लाया, नहीं! विक्रम जोर से चिल्लाकर उठा और उसने अपने आसपास देखा तो वो अपने घर में ही मौजूद था। उसका पूरा शरीर पसीने से तरबतर हो गया था। उसका पूरा गला सूख चुका था। उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे सालों से उसने पानी नहीं पिया। उसके बाद वो उठकर खड़ा हुआ। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो जो फ्रेगनेंस थी वो कहां से आई थी, लेकिन उसका दिमाग कुछ सोचने समझने की हालत में भी नहीं था। उसके जीवन में जो कुछ भी घट रहा था वो सब किसी भी आम इंसान की समझ के बाहर था। उसके बाद विक्रम सबसे पहले वॉशरूम में गया और उसने मिरर में अपना चेहरा देखा। उसका चेहरा पूरा पसीने से भीगा हुआ था। ऐसा लग रहा था जैसे न जाने कितने दिनों से विक्रम सोया नहीं है। विक्रम ने अपना मुंह धोया और अपनी प्यास बुझाने के लिए वो किचन में वापस आया। उसने गटागट करके फ्रिज से एक बोतल निकाल कर पी ली और पूरी बोतल खत्म होने के बाद उसकी प्यास बुझी।
उसके बाद क्या था, वो बेड पर वापस आया और लेट गया। लेटने के बाद भी उसे कोई ज्यादा अच्छी नींद नहीं आई, बस वो पूरी रात करवटें बदलता रहा। और उसके बाद सुबह सुबह वापस वो उठकर खड़ा हो गया, क्योंकि वो अपनी ड्यूटी के लिए बहुत ही ज्यादा ईमानदार था। उसे काम पर लेट जाना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। विक्रम नहाया धोया और उसे जो ब्रेकफास्ट करना था वो ब्रेकफास्ट करके वो पुलिस स्टेशन के लिए निकल गया। जब वो पुलिस स्टेशन में पहुंचा तो उसने कांस्टेबल से पूछा, तो बताओ कल रात को तुम सब पेट्रोलिंग कर रहे थे, कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई? और उसके बाद वो जो कांस्टेबल थे उन्होंने कहा, जी नहीं सर, हमने पूरी रात पेट्रोलिंग करी है और कोई भी गड़बड़ हमें नहीं मिली। उसके बाद विक्रम ने कहा, चलो ये तो अच्छी बात है। उसके बाद क्या था, विक्रम अपनी चेयर पर आकर बैठ गया और फाइल्स देखने लगा। तभी एक कांस्टेबल ने पूछा, सर मैं आपसे एक बात पूछूं? और विक्रम ने कहा, हाँ क्यों नहीं, पूछो, क्या बात है? उस कांस्टेबल ने कहा, सर मुझे आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही, आपकी हालत कुछ अच्छी नहीं है। और उसके बाद विक्रम ने कहा, क्यों, तुम्हें ऐसा क्यों लगता है? और फिर उस कांस्टेबल ने कहा, नहीं सर, मतलब अभी कुछ दिनों पहले आप बहुत अच्छे लगते थे, मतलब आपका जो पर्सनैलिटी थी आपकी, आप काफ़ी बन ठन के रहते थे, आपकी बॉडी काफ़ी, आप हेल्दी थे, लेकिन अब मैं देख रहा हूँ कि आप कमज़ोर होते जा रहे हैं, आंखों के नीचे डार्क सर्कल आ गए हैं। और उसके बाद विक्रम ने कहा, अरे तो इसमें इतना घबराने वाली क्या बात है, हमने ड्यूटी भी तो देखो कौन सी चूज करी है, पुलिस की। इस काम में ये सब तो चलता रहता है। खैर मुझे गांव में जाना है और लोगों से उनका हालचाल लेना है, तो गाड़ी निकालो। उसके बाद क्या था, उस कांस्टेबल ने कहा, ठीक है सर, अभी मैं गाड़ी निकालता हूं। विक्रम जब गांव पहुंचा तो उसने देखा कि वहां एक घर के पास लोगों की भीड़ इकट्ठा है और विक्रम ने वहां पर गाड़ी रुकवाई। विक्रम कार से उतरा और उसने कहा, क्या हुआ, आप सभी यहां पर भीड़ लगाकर क्यों खड़े हैं? और उसके बाद गांव वालों ने विक्रम की तरफ देखा तो सबकी आंखें नम थी। सबको ऐसे उदास देखकर विक्रम भी काफी चिंता में पड़ गया। वो ये सोच रहा था कि आखिर ऐसा क्या हो गया। भीड़ को साइड करके जब वो घर के पास पहुंचा तो उसने देखा कि घर में एक पति पत्नी रो रहे थे और विक्रम ने पूछा, अरे आप लोग रो क्यों रहे हैं? और उसके बाद वो जो पति था, जो आदमी था, वो भागता हुआ विक्रम के पास आया और उसने कहा, बाबूजी, बाबूजी, मेरी बेटी, मेरी बेटी रात से नहीं मिल रही है, कुछ कुछ करिए बाबूजी, कुछ करिए। और जैसे ही ये बात विक्रम ने सुनी तो उसके पैरों तले जमीन खिसक गई और विक्रम ने कहा, क्या आपकी बेटी रात से नहीं मिल रही? ऐसा कैसे हो सकता है? क्या आपने पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट लिखवाई? और उसके बाद उस आदमी ने कहा, बाबूजी मैं क्या करता, सबसे पहले मुझे लगा कि गांव में यहीं कहीं होगी, लेकिन उसके बाद जब पूरा गांव छान मारा तो कहीं नहीं मिली। अभी हम थोड़ी देर बाद आपके पास ही आ रहे थे। और उसके बाद विक्रम ने कहा, हे भगवान, अगर आपकी बेटी रात से गुमशुदा थी तो रात को ही आना चाहिए था। खैर कोई बात नहीं, आपके पास आपकी बेटी की कोई तस्वीर और वो गायब कहां से हुई? जिसके जवाब में उस आदमी ने कहा, बाबूजी मुझे इतना याद है कि रात को वो बाहर निकली थी, उसे कुछ जरूरी काम था। कह रही थी कि उसे उसकी सहेली से कोई जरूरी किताब लेनी है और अगर वो किताब नहीं लेगी तो काम पूरा नहीं कर पाएगी और स्कूल में उसको पनिशमेंट मिलेगी, इसलिए मैंने भी उसे जाने दिया। मुझे ये लगा था कि अब तो आपका राज आ गया है, अब तो किसी गुंडे की हिम्मत नहीं है कि कोई कुछ गलत कर पाएगा, और इसी भरोसे ने मेरे को पागल बना दिया और मेरी बेटी गायब हो गई। और ये बात सुनकर विक्रम की जो आंखें थी वो नम हो गई और विक्रम ने कहा, आप चिंता मत करिए, कुछ भी हो जाए आपकी बेटी आपको सही सलामत मिल जाएगी। आप मुझे उसकी एक फोटो दीजिए। और उसके बाद वो जो आदमी था वो अपने घर में भागा भागा गया और एक फोटो निकाल कर लाया। जैसे ही विक्रम ने उस फोटो को देखा तो उसके जो पैर थे वो जमीन से चिपक गए और उसका दिमाग एकदम जम गया, क्योंकि वो वही लड़की थी जिसे उसने सपने में देखा था। विक्रम ने चिल्लाते हुए कहा, कांस्टेबल, कांस्टेबल, ये फोटो लो और इसे पूरे पुलिस स्टेशन में फैला दो। हर कांस्टेबल को इस बच्ची को ढूंढने में लगा दो, ठीक है? ये बच्ची मुझे चाहिए, वो भी सही सलामत, समझे? आसपास के जितने भी गांव हैं फैल जाओ चारों तरफ, मुझे ये लड़की चाहिए, समझे तुम? उसके बाद में उस कांस्टेबल ने कहा, ठीक है सर। उसके बाद विक्रम अपने कांस्टेबल के साथ उस लड़की के घर गया जिस लड़की के घर वो गुमशुदा लड़की जाने वाली थी किताब लेने के लिए। और उस लड़की से पूछताछ करने के बाद विक्रम ने पाया कि वो लड़की जो गुमशुदा है, वो कभी अपनी सहेली के घर पहुँची ही नहीं। और अगर वो अपनी सहेली के घर नहीं पहुँची तो वो बीच में से कहाँ गायब हो गई। जैसे जैसे समय बीत रहा था, विक्रम की टेंशन बढ़ते जा रही थी और उसे वही सपना बार बार ख्यालों में आकर परेशान कर रहा था कि कहीं वो जो सपना उसने देखा, वो सच तो नहीं, कहीं वो लड़की उसी जंगल में फंसी तो नहीं हुई। जितने भी गुंडे वगैरह थे जिनके खिलाफ भी रिपोर्ट्स थी, सबको उठवा लिया गया और उन गुंडों को बहुत मारा पीटा गया। लेकिन कोई भी ये मानने के लिए तैयार नहीं हो रहा था कि वो लड़की उनमें से किसी के कारण गायब हुई है। और उसके बाद विक्रम भी यही सोच में पड़ा हुआ था कि अब उसे उस जंगल में वापस जाना पड़ेगा। रात हो गई थी और विक्रम के दिमाग में सिर्फ़ टेंशन ही टेंशन हो रही थी कि आखिर वो बच्ची कहाँ होगी, किस हालत में होगी। और वहाँ पर एक कांस्टेबल आकर कहने लगा, सर, हमने जितने भी अपराधी थे सबको बहुत मारा, जिनकी भी हिस्ट्री थी सबको उठा लिया, सबको बहुत मारा पीटा, लेकिन कोई भी कोई सुराग देने के लिए तैयार ही नहीं है। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये सब सच कह रहे हैं, इनका कोई हाथ नहीं है इस चीज में, अगर होता तो इतनी मार खाने के बाद तो ये बता देते। और उसके बाद विक्रम ने कहा, अभी थर्ड डिग्री दो सबको, थर्ड डिग्री दो, समझे? मुझे वो लड़की चाहिए, चाहिए मतलब चाहिए। बाकी जितने भी लोग इन्वेस्टिगेशन करने गए हैं उनसे कुछ खबर मिली? और उसके बाद उस कांस्टेबल ने कहा, नहीं सर, अभी तक तो कोई खबर नहीं आई, लेकिन हर कोई अपनी पूरी कोशिश कर रहा है, जैसा जैसा आपने बोला था वैसा वैसा हर कोई कर रहा है। और उसके बाद विक्रम ने कहा, ठीक है, जो मैंने कहा है अभी वो करो, उनकी अच्छी तरह से खातिरदारी करो। और उस कांस्टेबल ने हाँ में सर हिलाया और वो वापस लॉकअप में चला गया। विक्रम ये सब सोच ही रहा था कि आखिर अब उसे क्या करना चाहिए, तभी उसके कानों में एक आवाज आई और उसे वही फ्रेगनेंस जो उसे घर में आ रही थी और जिसे सूंघकर वो बेहोश हो गया था, वही फ्रेगनेंस उसे वापस आई और उसके कानों में आवाज आई। विक्रम तुरंत अचानक से अपनी जगह पर खड़ा हो गया और तुरंत पुलिस स्टेशन से बाहर जाने लगा। तभी वहाँ पर जो कांस्टेबल्स मौजूद थे उन्होंने पूछा, क्या हुआ सर, आप ठीक तो हैं? आप बहुत ज्यादा घबराए हुए लग रहे हैं, क्या आप घर जा रहे हैं? और उसके बाद विक्रम ने जवाब दिया, ना मैं घर जा रहा हूं ना तुम घर जाओगे। जब तक वो बच्ची नहीं मिल जाती कोई घर नहीं जाएगा, सबको ड्यूटी करनी है, समझे तुम? और जिसे घर जाना है वो परमानेंटली घर चला जाए।
उसके बाद वहां पर जितने भी कांस्टेबल्स थे सब एक दूसरे की शक्ल देखने लगे और उन कांस्टेबल्स ने कहा, सर आप चिंता मत करिए, जैसा आप कहेंगे वैसा ही होगा। और विक्रम वहां से चला गया। विक्रम ने अपनी पुलिस वाली गाड़ी निकाली और वो खुद कार को ड्राइव करते हुए गांव की तरफ बढ़ा। गांव के लोग विक्रम को देखकर काफी ज्यादा खुश हुए, क्योंकि उन्हें यकीन था कि विक्रम उस खोई हुई बच्ची को ढूंढ कर ही मानेगा। गांव को पार करते हुए विक्रम अपनी उस कार को लेकर जंगल की तरफ बढ़ रहा था। तभी अचानक से उसकी कार के सामने कोई आ गया और अंधेरे की वजह से विक्रम को नजर भी नहीं आया। उसने गलती से थोड़ी सी हल्की सी टक्कर उस आदमी को मार दी, जिसकी वजह से वो आदमी जमीन पर गिर गया। विक्रम तुरंत अपनी कार से बाहर निकला और उसने कहा, अरे तुम हो कौन और इतनी रात को यहां क्या कर रहे हो? जिसके जवाब में उस आदमी ने कहा, इतनी जल्दी भूल गए। और उसके बाद विक्रम ने कहा, कौन हो तुम? तुम्हारी तो शक्ल भी ठीक से नहीं दिख रही। उसके बाद वो आदमी उठकर खड़ा हुआ और उसकी हाइट देखकर विक्रम समझ गया कि ये वही गुफा वाला आदमी है। विक्रम ने कहा, तुम और यहां पर इतनी रात को क्या कर रहे हो? और उसके बाद उस आदमी ने कहा, मैंने तुम्हें बताया था ना, मुझे भविष्य में होने वाली चीजें पहले ही मालूम हो जाती हैं कि आखिर क्या होने वाला है। जिसके जवाब में विक्रम ने कहा, अच्छा, अगर तुम्हें मालूम था कि वो बच्ची गायब होने वाली है तो तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? और उसके बाद उस आदमी ने जवाब दिया, हां मैं जानता था कि वो बच्ची गायब होने वाली है, लेकिन उसके गायब होने के पीछे भी एक कारण है। विक्रम ने पूछा, कारण? कैसा कारण? उस आदमी ने जवाब दिया, उस yakshini की अब आखिरी गिनती शुरू हो गई है, अब उसका अंत नजदीक है। विक्रम ने कहा, उसका अंत नजदीक है? कैसे कैसे होगा उसका अंत? विक्रम ने जब यह पूछा तब वो आदमी मुस्कुराने लगा और उस आदमी ने कहा, तुम बस इस लॉकेट को पहनो और जंगल में घुस जाओ, हिम्मत मत हारना, सब कुछ अच्छा होगा, उस बच्ची को बचाना है ना। विक्रम ने उस लॉकेट को देखा तो उस पर कुछ मंत्र लिखे हुए थे। विक्रम को कुछ समझ नहीं आया कि आखिर इन मंत्रों का मतलब क्या है। और विक्रम ने कहा, ये कैसे, क्या है इसके ऊपर? ये तो मंत्र लिखे हुए हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा। संस्कृत थोड़ी बहुत पढ़नी आती है लेकिन समझ नहीं पा रहा कि आखिर क्या लिखा है। और उसके बाद उस आदमी ने कहा, तुम हमेशा अपना ज़्यादा दिमाग मत चलाओ, तुम सिर्फ़ इसे पहनो और अंदर घुस जाओ। तुम्हें जो कुछ भी करना है, वो तुम करोगे ही। तुम्हें उस बच्ची को बचाना है, ठीक है? और विक्रम ने कहा, तुम्हें क्या लगता है, इस लॉकेट से मैं उस yakshini को हरा दूँगा? हाँ, तुम्हारा दिमाग खराब है क्या? और उसके बाद उस आदमी ने कहा, मैं जानता हूँ ये तुम्हें दफियानूसी लग रहा है, लेकिन तुम ही मुझे बताओ, तुम्हारे पास कोई और रास्ता है? तुम्हें काम क्यों नहीं करते? तुम जितने भी कांस्टेबल्स हैं तुम्हारे, सबको लेकर आओ और इस जंगल में घुस जाओ उस बच्ची को बचाने के लिए। क्या होगा? वही होगा जो पहले उस हवलदार के साथ हुआ था। उन सभी कांस्टेबल्स की भी मौत हो जाएगी जिन्हें तुम इस जंगल में लेकर जाओगे। समझे तुम? मेरी बात एक ध्यान से सुनो। yakshini एक शक्ति है जिसे हराना तुम्हारे बस की बात नहीं, इसलिए तुम्हें उससे बड़ी शक्ति की सहायता लेनी होगी। समझे तुम? और ये बात सुनते ही विक्रम को समझ आ गया कि वो आदमी क्या कहना चाहता है। विक्रम ने कहा, तुम्हारे कहने का मतलब है कि मुझे भगवान से मदद लेनी चाहिए, है ना? और उस आदमी ने हाँ में सर हिलाया। विक्रम ने कहा, मैंने बचपन से कभी भी भगवान पर भरोसा नहीं किया। मैंने कभी उनकी पूजा नहीं करी, ना ही उन पर यकीन किया। क्या यह सब सच में होता है? और उसके बाद उस आदमी ने कहा, बीते कुछ दिनों में जो तुम्हारे साथ हो रहा है, क्या इससे पहले तुम्हें इन सब चीज़ों पर यकीन था? और उसके बाद विक्रम ने कहा, नहीं, बिल्कुल भी यकीन नहीं था। अगर ये मेरे साथ ना हो रहा होता तब तो मैं कभी ज़िंदगी में इन सब बातों पर यकीन नहीं करता। उसके बाद उस आदमी ने जवाब दिया, तो यही बात है, बस हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। उस ताकतवर yakshini को रोकना तुम्हारे बस की बात नहीं है, ना ही मेरे बस की बात है। हमें ऊपर वाले की मदद लेनी ही होगी। उसके बाद विक्रम ने कहा, ठीक है, अब मुझे यह भी बता दो कि आखिर करना क्या पड़ेगा। जिसके जवाब में उस आदमी ने कहा, उस जंगल से तकरीबन आधा किलोमीटर पहले एक छोटा सा मंदिर है जिसके बारे में बहुत कम लोग ही जानते हैं। वहाँ पर अक्सर शांति रहती है, कोई वहाँ पर आता जाता नहीं है। उस मंदिर में भोले बाबा की प्रतिमा है और हमें ये जो लॉकेट है जिस पर मंत्र लिखे हुए हैं, ये लॉकेट ले जाकर उनके चरणों में समर्पित करना है और उनका आशीर्वाद लेना है। और उसके बाद इस लॉकेट में शक्तियाँ आ जाएँगी, जिन शक्तियों की मदद से तुम उस yakshini को हमेशा के लिए इस जंगल से बाहर कर सकते हैं। वो वहीं चली जाएगी जहाँ से वो आई थी। उसके बाद उससे किसी को खतरा नहीं होगा और उस जंगल में भी शांति हो जाएगी। विक्रम ने ये सारी बातें सुनने के बाद एक सवाल किया, क्या सच में ये सब करने से वो yakshini जहाँ से आई है वहीं वापस चली जाएगी? और उसके बाद उस आदमी ने थोड़ी गुस्से भरी निगाहों से विक्रम को देखा और उसने कहा, वरना एक और रास्ता है। अगर हमें उस yakshini का सामना करना है तो तकरीबन हज़ार से दो हज़ार साल की तपस्या की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद परमात्मा हमसे खुश होंगे और हमें वरदान देंगे। तब वो वरदान हम उस yakshini के अगेंस्ट में यूज़ कर सकते हैं, है ना? चलो तपस्या करने चलते हैं। जिसके जवाब में विक्रम ने कहा, हज़ार साल? मैं तो पचास साठ में टहल जाऊँगा जिस हिसाब से मौसम चल रहा है। कोई बात नहीं, ये भी ठीक तरीका है। चलो भोले बाबा की जय। उसके बाद विक्रम और वो आदमी उस जंगल के पास गए और आधा किलोमीटर पहले ही उन्होंने कार को रोक दिया। दोनों कार से उतरे और आसपास देखने लगे। विक्रम ने कहा, कहाँ पर है यहाँ मंदिर? यहाँ तो सिर्फ़ जंगल जंगल सा नज़र आ रहा है। मुझे नहीं लगता यहाँ कोई मंदिर होगा। उसके बाद उस आदमी ने कहा, चलो मेरे पीछे। विक्रम उस आदमी का पीछा करने लगा और वो आदमी एक सुनसान रास्ते में जाने लगा। वो सुनसान रास्ता काफ़ी झाड़ीनुमा था। ऐसा लग रहा था जैसे कोई छोटा जंगल हो वहाँ पर। और वो जो आदमी था, साढ़े सात फुट का, वो उस जंगल में घुस गया। विक्रम भी उसका पीछा करते करते उस झाड़ी में घुस गया। उसके बाद काफ़ी अंदर जाने के बाद उन्हें एक बहुत ही छोटा और पुराना मंदिर नज़र आया और उस मंदिर में एक भोले बाबा की प्रतिमा भी थी, जिसके बाद उस आदमी ने कहा, ये रहा वो मंदिर। कई सौ सालों से यहाँ पर कोई आता जाता नहीं है। असल में किसी को यहाँ के बारे में पता ही नहीं है। चलो, पूजा करते हैं। उसके बाद विक्रम ने वो लॉकेट प्रतिमा के चरणों में समर्पित किया और वो दोनों पूजा करने लगे। विक्रम को इन सब बातों पर फिर भी यकीन नहीं हो रहा था, लेकिन उसे किसी भी हाल में उस छोटी बच्ची को बचाना था, इसलिए वो पूरे मन से प्रार्थना करने लगा। थोड़ी देर बाद ही वो जो लॉकेट था जिसमें मंत्र लिखे हुए थे, वो चमकने लगा और विक्रम ने कहा, देखो देखो ये लॉकेट चमकने लगा, लॉकेट चमकने लगा। और उसके बाद उस आदमी ने कहा, भोले बाबा ने कृपा कर दी, अब चलो, हमारे पास ज़्यादा वक्त नहीं है। विक्रम ने उस लॉकेट को पहना और जैसे ही उसने उस लॉकेट को पहना तो इतने टाइम से जो उसके दिमाग में टेंशन थी और बेचैनी थी, वो सब कहीं खत्म सी हो गई।
उसकी आंखों के नीचे पड़े हुए डार्क सर्कल गायब हो गए और उसकी जो बॉडी थी वो पहले से ज्यादा मजबूत हो गई। उसे शारीरिक और मानसिक रूप से काफी पॉजिटिव एनर्जी महसूस होने लगी। उसका शरीर मजबूत होने लगा और उसके बाद वो आदमी और विक्रम दोनों जंगल की तरफ निकल गए। उस आदमी ने पूछा, कैसा लग रहा है लॉकेट को धारण करके? जिसके जवाब में विक्रम ने कहा, ऐसा मुझे पहले कभी महसूस नहीं हुआ। ऐसा लग रहा है जैसे मेरे अंदर कोई अलग ही शक्ति आ गई हो। मैं बहुत दिनों से परेशान था। मेरा सर भारी भारी सा रहता था, आंखों के नीचे डार्क सर्कल आ गए थे और अब मुझे लग रहा है कि मैं पहले जैसे स्वस्थ हो गया हूं। अब मुझे किसी चीज का कोई डर नहीं लग रहा। ऐसा लग रहा है जैसे अब तो कुछ भी हो जाए, उस yakshini को हम जहां से वो आई है वहां भेज कर ही रहेंगे। अब विक्रम और वो आदमी दोनों उस जंगल के बाहर आ चुके थे। विक्रम तुरंत गाड़ी से बाहर उतरा और उसने जंगल की ओर देखा। जंगल बहुत ही ज्यादा भयानक और डरावना बाहर से ही लग रहा था, लेकिन विक्रम के अंदर भी जुनून सवार था कि वो उस बच्ची को सही सलामत बचा कर लेकर आएगा और ये रात उस yakshini की आखिरी रात होगी इस जंगल में। विक्रम ने अपने कदम उस जंगल की तरफ बढ़ाए और उसने उस आदमी की तरफ देखा। विक्रम ने कहा, क्या हुआ, तुम नहीं चलोगे? और उसके बाद उस आदमी ने कहा, तुम भूल गए क्या उस yakshini ने तुमसे क्या कहा था? उसने कहा था तुम्हें अकेले आना है और अगर तुम किसी को साथ लेकर आए तब वो उस बच्ची को मार देगी, इसलिए तुम अकेले जाओ, मेरी जरूरत नहीं पड़ेगी और अगर पड़ी तो मैं वापस तुम्हारे पास आऊंगा। ये सुनकर विक्रम ने हाँ में सर हिलाया और अपना दिल मजबूत करके वो जंगल में घुस गया। जंगल में काफी अंदर घुसने के बाद उसने आवाज लगानी शुरू करी, तुम कहाँ हो? जैसा तुमने कहा था मैं अकेला आया हूं, अब उस बच्ची को मेरे हवाले करो। वो बच्ची सही सलामत अपने घर वापस जानी चाहिए। और उसके बाद वहां पर विक्रम को एक ठंडी सी हवा छूकर गई और वहां पर किसी के भागने की आवाज आने लगी, जैसे कोई छोटा बच्चा भाग रहा हो। विक्रम ने आसपास देखा तो उसे कोई नजर नहीं आ रहा था। विक्रम ने आवाज लगाई, ये सब करना बंद करो और उस बच्ची को मेरे हवाले करो, उसके मां बाप उसका इंतजार कर रहे हैं।
और तभी अंधेरे में से एक छोटी सी बच्ची भागती हुई आई और उस बच्चे को देखकर विक्रम बहुत खुश हुआ। विक्रम ने उस बच्ची को अपनी गोद में उठाया। अचानक से ही उस बच्ची ने विक्रम के चेहरे पर एक बहुत ही भयानक वार किया, जिसकी वजह से विक्रम वहीं ज़मीन पर गिर गया और उसके गाल पर काफ़ी गहरा जख्म बन गया। विक्रम ने कहा, बेटा, ये तुमने क्या किया? और विक्रम ये कह ही रहा था तभी उसने उस बच्ची की तरफ़ देखा तो उस बच्ची के चेहरे पर एक डरावनी सी मुस्कुराहट थी और उसके मुँह से खून टपक रहा था। उस बच्ची ने एक आदमखोर की तरह विक्रम पर हमला किया और विक्रम जैसे तैसे अपने आप को छुड़ाने में कामयाब रहा। ना चाहते हुए भी विक्रम ने एक जोरदार वार उस बच्ची के ऊपर किया और अचानक से ही एक बार पड़ते ही वो बच्ची एक काली मिट्टी में बदल गई। विक्रम समझ गया कि वो yakshini उसके दिमाग के साथ खेल रही है, इसलिए वो उठकर खड़ा हुआ और उसने अपने गले में बंधा हुआ लॉकेट एक बार फिर से देखा। उसमें से निकल रही चमक ने उसके शरीर पर जो जख्म लगा था उसे ठीक कर दिया। विक्रम ने चिल्लाते हुए कहा, तुम ये घिनौने खेल खेलना बंद करो और मेरे सामने आकर बात करो कि तुम चाहती क्या हो और उस बच्ची को क्यों नहीं छोड़ रही हो। जिसके जवाब में सामने से एक आवाज़ आई।
मुझे तो लगा था कि तुम काफ़ी बहादुर होगे, लेकिन तुम तो काफ़ी डरपोक निकले। मुझसे लड़ने के लिए, मुझ अकेली से लड़ने के लिए भगवान के दरवाजे पर चले गए। हाँ, बहुत कमज़ोर निकले तुम। लेकिन मैं तुम्हें एक बात बताऊँ, भले ही मैं तुम्हें इस लॉकेट के चलते जान से ना मार पाऊँ, लेकिन मैं उस बच्ची को तो ज़िंदा नहीं छोड़ूँगी।
और जब विक्रम ने यह सुना तब उसने कहा, अगर तुमने उस बच्ची को जरा सी भी नुकसान पहुँचाया तब बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा, याद रखना। तभी विक्रम ने फिर से पायलों की आवाज़ सुनी और उसे वही फ्रेगनेंस आने लगी जो उसने पहले भी सूंघी हुई थी। विक्रम ने सामने की ओर देखा तो सामने से कोई लड़की चलती हुई आ रही थी और वो फ्रेगनेंस उस लड़की की ही थी। उस लड़की ने पायल पहने हुए थे और वो जैसे जैसे कदम बढ़ा रही थी वैसे वैसे पायलों की आवाज़ विक्रम को सुनाई दे रही थी।
वो जो फ्रेगनेंस आ रही थी वो बहुत ही ज्यादा मनमोहक थी और जैसे ही वो yakshini थोड़ा सा उजाले में आई और उसका रूप विक्रम ने देखा तो उसका दिमाग एक बार के लिए काम करना बंद कर गया। विक्रम उसकी खूबसूरती को निहारता ही रहा और yakshini समझ गई कि विक्रम की क्या कमजोरी है। yakshini ने विक्रम से कहा,
तुम क्यों परेशान हो रहे हो? मैं यहाँ चुपचाप सिर्फ रहती तो हूँ। ये जंगल मेरा घर है और मैं यहाँ की रानी। तुम परेशान मत हो, तुम मेरे पास आओ, मैं तुम्हें यहाँ का राजा बनाऊंगी। छोड़ो ये सब मोह माया, मेरे पास आओ, आओ, आओ।
वो yakshini अपनी खूबसूरती और अपने शरीर से विक्रम का ध्यान भटकाने की कोशिश कर रही थी और उसका शरीर इतना ज्यादा खूबसूरत था कि एक सेकंड के लिए विक्रम का मन भटकने लगा था। लेकिन जैसे ही उसका मन भटका तो उसके सीने में एक जोरदार करंट लगा और उस तेज करंट की वजह से विक्रम एक बार फिर से अपने असली रास्ते पर आ गया। अपनी खूबसूरती को और अपने शरीर को बार बार दिखाकर वो yakshini विक्रम का ध्यान भटकाने की कोशिश कर रही थी और लेकिन जब जब वो विक्रम अपने रास्ते से भटकता था तो वो जो लॉकेट उसके गले में बंधा था वो चमकता था और एक जोरदार झटका मारता था, जिसकी वजह से विक्रम वापस सही रास्ते पर आ जाता था। बार बार विक्रम की यही मांग थी, उस बच्ची को मेरे हवाले कर दो वरना अच्छा नहीं होगा, समझे तुम? अपनी खूबसूरती का इस्तेमाल करके उस yakshini ने विक्रम को उसके रास्ते से भटकाने की कई कोशिशें करी, लेकिन वो लॉकेट विक्रम को उसके रास्ते से भटकने नहीं दे रहा था, जिससे उस yakshini को ये साफ मालूम हो गया था कि जब तक विक्रम के गले में वो लॉकेट है तब तक वो yakshini उससे अपना काम नहीं निकलवा सकती। इसलिए उस yakshini ने कहा, देखो मुझे पता है कि तुम्हें वो बच्ची चाहिए, है ना? और उसके बाद विक्रम ने कहा, हाँ वो भी सही सलामत, समझे तुम? और उस yakshini ने कहा, देखो मैं तुम्हारी ये बात मानती हूं, मैं उस बच्चे को तुम्हारे हवाले कर देती हूं, लेकिन बदले में तुम्हें भी मेरी कुछ बातें माननी होंगी। और उसके बाद विक्रम ने कहा, बातें? कैसी बातें? उस yakshini ने जवाब दिया, तुम्हें सबसे पहले अपने गले से ये लॉकेट उतारना होगा, समझे तुम? उसके बाद मैं तुम्हें बाकी की बातें बताऊंगी।
विक्रम ने कहा, अच्छा मेरे माथे पर कहीं बेवकूफ लिखा है। मुझे पता है कि जैसे ही ये लॉकेट मुझसे अलग होगा तुम मुझे जान से मार दोगी। ये सुनकर उस yakshini ने कहा, नहीं नहीं, मैं तुम्हें जान से नहीं मारूंगी। अगर मैं तुम्हें जान से ही मारना चाहती तो उसी रात मार देती जब तुम बेहोश हो गए थे जंगल में, लेकिन मैंने तुम्हें जिंदा रखा, तो इतना तो भरोसा रखो। और उसके बाद विक्रम ने कहा, नहीं, मुझे कोई भरोसा नहीं है तुम पर, मुझे बस वो बच्ची चाहिए। उसके बाद उस yakshini ने कहा, देखो ये लॉकेट तुम्हें खुद से अलग करना ही होगा, समझे तुम? या तो अपनी मर्जी से करो या तो मजबूरी में। ये सुनकर विक्रम ने कहा, अच्छा क्या करोगी तुम? उस yakshini ने एक चुटकी बजाई और उसके चुटकी बजाते ही उस जंगल में उस बच्ची की चिल्लाने की आवाज आने लगी और ये वही बच्ची थी जो गुमशुदा हो रखी थी और उसकी चुटकी बजाते ही वो सामने आ गई। ये सब देखकर विक्रम ने कहा, तुम तुम चाहती क्या हो? ये छोटी सी बच्ची, आखिर क्या दुश्मनी है तुम्हारी इससे? जिसके जवाब में उस yakshini ने कहा, मेरी इससे कोई दुश्मनी नहीं है, बस मैं तुम्हें यहां पर लेकर आना चाहती थी और तुम ऐसे तो नहीं आते, इसलिए मुझे ऐसा करना पड़ा। बाकी तुम बुरा मत मानो, ये बच्ची सही सलामत अपने घर पहुंच जाएगी, बस तुम मेरी बातें मान लो। और उसके बाद विक्रम ने कहा, नहीं, मैं तुम्हारी बातें नहीं मानूंगा। ये सुनकर उस yakshini को थोड़ा गुस्सा आया और उसने उस बच्ची को टॉर्चर करना शुरू कर दिया। और ये देखकर विक्रम जो था वो बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ गया और उसने उस yakshini को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करी, लेकिन उसकी सारी कोशिशें नाकामयाब हो गई और उस बच्ची को चिल्लाता हुआ सुनकर उसकी आंखों में आंसू तक आ गए। और उस yakshini ने कहा, देखो, अगर तुम चाहते हो कि ये बच्ची सही सलामत अपने घर पहुंच जाए तो वो लॉकेट खुद से अलग कर दो, ठीक है? नहीं तो जिंदगी भर एक पाप अपने सर पर लेकर ढोके घूमना कि तुम्हारी वजह से एक नन्ही सी बच्ची ने अपनी जान गंवा दी। क्या तुम ऐसा चाहते हो? विक्रम ने जब ये बात सुनी तब वो बहुत ही ज्यादा घबरा रहा था। उसका जो लॉकेट था वो उसे पूरी तरह से ठीक करने की कोशिश तो कर रहा था, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत डर विक्रम को लग रहा था। उस yakshini ने कहा, तुम सोचने में बहुत टाइम लगाते हो, बिल्कुल उस राजा की तरह जिसने कई सौ साल पहले साधना करके मुझे यहां बुलाया था, और जब मैंने उससे कुछ बातें कही उसने मेरी बातें नहीं मानी।
मुझे गुस्सा आया और मैंने उसे जान से मारने की कोशिश करी, लेकिन वो मरा नहीं, वो कहीं भाग गया। लेकिन मेरा जो गुस्सा था वो शांत नहीं हुआ, इसलिए उसके पास जितने भी गांव थे, उन गांव में जितने भी लोग रहते थे, मैंने सबको मार दिया। लेकिन वो राजा एक नंबर का भगौड़ा, वो अपनी प्रजा की रक्षा करने के लिए एक बार भी सामने नहीं आया, न जाने कहां भाग गया। तुम वैसे तो नहीं हो ना उस राजा की तरह, क्योंकि तुम भी वहां के एक तरह के रखवाले ही हो। और बात नहीं मानी तो याद रखना, मैं तुम्हें भागने नहीं दूंगी। वो राजा तो गलती से भाग निकला, लेकिन तुम नहीं भाग पाओगे और तुम्हारे साथ साथ गांव में जितने लोग हैं वो भी मारे जाएंगे। ये बात सुनकर विक्रम को ये तो समझ आ गया कि अब उसके पास कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि अभी तक एक बच्ची की बात थी, अब पूरे गांव की बात थी। और विक्रम ने कहा, ठीक है, जो तुम कहोगी वही मैं करूंगा, बस गांव वालों को कुछ नहीं होना चाहिए और इस बच्ची को भी छोड़ दो। और उसके बाद उस yakshini ने हंसते हुए कहा, ठीक है, पहले तुम ये लॉकेट खुद से अलग करो और मैं यहां से इस बच्ची को भेजती हूं। विक्रम के पास कोई और रास्ता नहीं था, इसलिए उसने अपने गले से लॉकेट उतार दिया और उस yakshini ने कहा, अब इसे मेरी तरह फेंक दो। और विक्रम ने ना चाहते हुए भी उस लॉकेट को कपकपाते हुए हाथ से उस yakshini की तरफ फेंक दिया और उस yakshini ने कहा, हम्म, अब ठीक है, अब इस बच्ची को ले जाओ और इसे इसके माँ बाप के पास छोड़ाओ, लेकिन याद रखना, अगर तुम वापस नहीं आए तो तुम्हें पता है ना, मैं तुम्हारे घर भी आ चुकी हूं। गांव में आना कोई बड़ी बात नहीं है। और ये बात सुनकर विक्रम ने कहा, ठीक है, मैं वापस आऊंगा, इस बच्ची को छोड़ने के बाद मैं वापस आऊंगा। वो बच्ची भागते हुए विक्रम के पास आई और उसने विक्रम को गले से लगा लिया। उस बच्ची का रोता हुआ चेहरा देखकर विक्रम भी रो पड़ा और उसने कहा, अब तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी बेटा, मैं तुम्हें तुम्हारे माँ बाप के पास ले चलता हूं, तुम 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 चिंता मत करो। उसके बाद विक्रम ने उस बच्ची को अपनी गोद में उठाया और वो जंगल से बाहर निकलने के लिए चल पड़ा। वो उस बच्ची को लेकर जंगल से बाहर पहुंचा और बाहर वो आदमी भी था जो विक्रम का साथी था। उसने कहा, तुम ये किसे लेकर आ गए? और ये सुनकर विक्रम ने कहा, चिल्ला क्यों रहे हो, वो बच्ची ही तो है। और विक्रम ने जब ये बात कही तब उस साढ़े सात फुट के आदमी ने विक्रम को एक जोरदार घूंसा मारा, जिसकी वजह से विक्रम दूर जाकर गिरा। विक्रम जैसे ही खड़ा हुआ तो उसने कहा कि तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, तुमने मुझे मारा क्यों? और उसके बाद उस साढ़े सात फुट के आदमी ने उस बच्ची के ऊपर एक के बाद एक वार करना शुरू किए और ये देखकर विक्रम पागल हो गया और विक्रम ने उस आदमी को मारने की कोशिश करी। तभी उसने देखा कि वो जो बच्ची थी वो हंस रही थी। हर एक वार से उसे खरोच तक नहीं आ रही थी और उल्टा वो हंसे जा रही थी। और उसके बाद विक्रम ने कहा, ये बच्ची को क्या हो गया? ये हंस क्यों रही है? और उसके बाद उस आदमी ने कहा, क्योंकि ये बच्ची नहीं है, ये ये सिर्फ़ एक छलावा है। और ये बात सुनकर विक्रम घबरा गया। उस छलावे ने उस साढ़े सात फुट के आदमी पर हमला कर दिया और आदमखोरों की तरह वो उस आदमी को काटने लगा। उसने अचानक से ही उस साढ़े सात फुट के आदमी की आँख पर काट लिया, जिसकी वजह से वहाँ पर खून फैल गया। विक्रम ने अपनी पूरी जान लगाई और उसके बाद उस बच्ची को, जो कि एक छलावा था, उसे उस आदमी से अलग किया और वो अलग होते ही मिट्टी में बदल गई, काली मिट्टी में। उस आदमी को बहुत तेज दर्द हो रहा था, उसकी आँख से खून बह रहा था। ये लो, ये दूसरा लॉकेट लो। ये लॉकेट भी मैंने साथ ही साथ उस मंदिर में प्रतिमा के चरणों में समर्पित कर दिया था और ये लॉकेट भी उतना ही शक्तिशाली है जितना पिछले वाला। बस अब गलती मत करना। ये लॉकेट जैसे ही मैं खुद से अलग करूँगा, वैसे ही मारा जाऊँगा। समझे तुम? वो मुझे मार देगी। इसी लॉकेट की वजह से मैं अभी तक यहाँ ज़िंदा खड़ा हूँ। और उसके बाद विक्रम ने कहा, अगर यही बात थी तो तुमने ऐसे और लॉकेट क्यों नहीं बनाए? जिसके जवाब में उस आदमी ने कहा, क्योंकि मैं ज़िंदा नहीं रहना चाहता। यह बात सुनकर विक्रम के पैरों तले ज़मीन खिसक गई और विक्रम ने कहा, आखिर क्यों? क्यों ज़िंदा नहीं रहना चाहते? वो आदमी बहुत ही ज़्यादा दर्द में था। उसकी आँख से खून बह रहा था और उसने अपनी दर्द भरी आवाज़ में कहा, मुझे पता है कि उस yakshini ने तुम्हें सच बता दिया होगा कि वो जो राजा था जिसने जंगल में साधना करी थी, वो मारा नहीं गया, बल्कि वो भाग गया अपनी प्रजा को छोड़कर उस yakshini के हाथों मरने के लिए। वो राजा मैं ही था। इतने सालों से मैं इतने सारे लोगों की मौत का बोझ अपने सर पर लेकर घूम रहा था और मुझे इस बोझ से मुक्ति चाहिए, लेकिन मैं उस yakshini से बदला लेना भी चाहता था, इसलिए मैंने कभी भी अपनी जान नहीं अपनी जान नहीं दी, क्योंकि जब मैं बहुत ही ज़्यादा दर्द में था, तब मैंने ऊपर वाले को अपना जीवन समर्पित किया और उन्होंने भी मुझे बताया कि आज से कई साल बाद एक पुलिस वाला, इस गाँव का रखवाला यहाँ आएगा और पूरे गाँव में एक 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 अलग सी ही शांति स्थापित करेगा और उसके चलते गाँव के किसी भी आदमी को कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन मुझे उस आदमी की मदद करनी होगी और इसलिए मैं अभी तक ज़िंदा था। मुझे ये सारी चीज़ें पता थी और इसलिए मैं अपनी मर्ज़ी से इस लॉकेट को तुम्हें दे रहा हूँ। इसके बाद मैं मारा जाऊँगा। सब कुछ तुम्हारे हाथ में है। उस आदमी ने अपनी जेब से वो लॉकेट निकाला और विक्रम को पहना दिया। और जैसे ही उस आदमी ने विक्रम को लॉकेट पहनाया तो एक अदृश्य शक्ति उसे खींचते हुए जंगल में ले गई, वो भी बहुत तेज़ी से। उस आदमी को बचाने के लिए विक्रम उसके पीछे भागा और जंगल में घुस गया। उसने चारों तरफ़ नज़र घुमाई तो वो आदमी कहीं गायब सा हो गया। विक्रम ने आवाज़ लगाना शुरू किया, कहाँ हो तुम? कहाँ हो? कहाँ हो? और तभी उस yakshini के हंसने की आवाज़ आने लगी। वो yakshini कहीं आसपास ही थी। उसके बाद वही फ्रेगनेंस वहाँ चारों तरफ़ फैल गई और उस yakshini के पायलों की आवाज़ फिर आने लगी। वो yakshini हँसते हुए सामने आई। उसके बाद उस yakshini ने कहा, मैंने इतना दिमाग लगाया था, फिर भी इस बेवकूफ़ की वजह से सारा काम खराब हो गया। लेकिन कोई बात नहीं, अच्छा ही हुआ। इतनी देर से इसके पास लॉकेट होने की वजह से मैं इसका कुछ बिगाड़ नहीं पा रही थी, लेकिन अब ये मरेगा। काफ़ी सालों पहले तो ये जैसे तैसे यहाँ से बच के भाग गया, लेकिन अब बच के नहीं भाग पाएगा। विक्रम ने जैसे ही ये बात सुनी तब विक्रम ने कहा, देखो, छोड़ दो उसे, वो मेरा दोस्त है, समझी तुम, उसे छोड़ दो। और उसके बाद उस yakshini ने हँसते हुए कहा, अच्छा तो तुम्हारा दोस्त है, कौन ये? उस yakshini का एक हाथ पीछे था। उसके बाद उस yakshini ने अपना हाथ सामने किया तो विक्रम की रूह कांप गई। उस yakshini के हाथों में उस राजा का कटा हुआ सर था और वो yakshini उस सर को दिखाकर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। विक्रम ने चिल्लाते हुए कहा, तुम्हें इसकी कीमत चुकानी होगी। और वो yakshini ये बात सुनकर और तेज़ी से हंसने लगी।
उस yakshini ने कहा, अच्छा तो क्या करोगे तुम? कुछ भी करना, लेकिन एक बात सोच कर करना कि वो बच्ची अभी भी मेरे हाथों में ही है। उसके बाद उस yakshini ने फिर से चुटकी बजाई और वहां पर उस बच्ची के रोने की आवाज आने लगी। उस विक्रम ने फिर चिल्लाते हुए कहा, बच्ची मेरे हवाले करो। लेकिन उस yakshini ने हंसते हुए फिर कहा, कौन सी बच्ची? और ये कहते ही वहां पर कई सारी बच्चियां आ गई जो हूबहू एक जैसी दिखती थी और सारी बच्चियां रो रही थी। सभी बच्चियों को देखकर विक्रम कंफ्यूज हो गया कि आखिर कौन सी बच्ची असली है और कौन सी छलावा। ये सब बहुत ही ज्यादा दर्दनाक और भयानक था। इतने दिनों में जो कुछ भी उसके साथ हो रहा था बहुत बुरा हो रहा था। उसकी मेंटल हेल्थ बहुत खराब हो रही थी। उसे हर तरफ सिर्फ अंधेरा नजर आ रहा था, लेकिन उस अंधेरे में सिर्फ एक ही रोशनी की किरण थी और वो वही आदमी था, वो राजा जिसने विक्रम को रास्ता दिखाया। विक्रम उसे मनी मन दोस्त मान चुका था, वो भी बहुत अच्छा, लेकिन उसी दोस्त की लाश उसके सामने पड़ी थी, वो भी खून से लथपथ, और उसका सर उस खून yakshini के हाथों में था। फिर उस yakshini ने कहा, ये सब बातें छोड़ो, एक काम करो, अब मेरी सारी बातें सुनो। सबसे पहले ये लॉकेट भी अपने गले से उतार दो और हमेशा के लिए मेरे गुलाम बन जाओ, जो मुझे सिर्फ खुश रखेगा हर तरह से। मैं जो बोलूंगी वो करना पड़ेगा। मैं बोलूंगी भौंको तो भौंकना पड़ेगा, और मैं बोलूंगी शांत रहो तो शांत रहना पड़ेगा, और तुम्हें ये पूरी जिंदगी करना होगा। अगर तुम तैयार हो तो मुझे बताओ, मैं अभी उस बच्ची को छोड़ देती हूं, और अगर तुम नहीं तैयार हो तो, तो भी बताओ, क्योंकि उसके बाद मैंने इस राजा को तो मार दिया, क्योंकि कई सौ साल पहले इसने भी मेरी बातें जो मैंने अभी बताई ये नहीं मानी थी, इसलिए ये आज तो मर गया, इसका खेल खत्म हो गया। और आज साथ में तुमने अगर ये बात नहीं मानी तो तुम्हारा भी खेल खत्म हो जाएगा, और साथ ही साथ इस बच्ची का भी, और उसके बाद गांव वालों का भी। क्या तुम भी इसी भगोड़े राजा की तरह हो जो आज बेजान लाश बन के पड़ा है मेरे पैरों पर? क्या तुम भी इस लॉकेट की मदद से इस बच्ची को और इन गांव वालों को मरने के लिए यहीं पर छोड़कर भाग जाओगे? क्या करोगे? जल्दी बताओ।
विक्रम पूरी तरह से मजबूर हो गया था। उसके पास कोई रास्ता नहीं था। विक्रम ने रोते हुए उस लॉकेट को उतारा और उस yakshini ने कहा, बहुत अच्छे, चलो अब मेरे पास आओ। उसके बाद एक एक कदम विक्रम उस yakshini की तरफ़ बढ़ाने लगा। वो रोता हुआ yakshini के पास आया। वो एक बच्चे की तरह रो रहा था, क्योंकि उसे पता था कि उसके आगे की ज़िंदगी कितनी बुरी होने वाली है। वो सिर्फ़ एक गुलाम बनकर अपनी ज़िंदगी को बिताने वाला है, लेकिन उसे उस बच्चे की जान और गाँव वालों की जान अपनी ज़िंदगी से ज़्यादा प्यारी थी, इसलिए विक्रम ने यह कदम उठाया। विक्रम के पास आते ही yakshini ने विक्रम के कंधे पर हाथ रखा और वो yakshini विक्रम को अपने पास खींचने लगी। yakshini ने कहा, चलो अब मेरी आँखों में देखो। विक्रम उस yakshini की आँखों में देखने लगा और वो yakshini अपनी खूबसूरती से और अपने खूबसूरत शरीर का प्रदर्शन करके उस विक्रम को अपने काबू में करने लगी। उस yakshini ने कहा, अब सिर्फ़ तुम मेरे हो, मेरे। अब तुम हमेशा मेरी गुलामी करोगे, समझे तुम? और लॉकेट ना होने की वजह से विक्रम उस yakshini का खूबसूरत शरीर और उसका खूबसूरत चेहरा देखकर उसके मोह माया में फंस गया और उसने हाँ में सर हिलाया। तभी उसके कानों में एक आवाज़ आई।
जीवन में जब भी इस प्रकार का कोई संकट उत्पन्न होता है तो मनुष्य संपूर्ण रूप से स्वयं को ईश्वर के प्रति आश्रित कर देता है। वो स्वयं कोई प्रयास नहीं करता। वो इस भ्रम में जीने लगता है कि ईश्वर आएँगे और उसकी सहायता करेंगे, किंतु ईश्वर केवल उसी की सहायता करते हैं जो स्वयं अपनी सहायता करने का साहस करे।
ये आवाज़ सुनते ही विक्रम अपने होश में आ गया और उसे सब कुछ याद आ गया कि आखिर उसके साथ क्या हो रहा है। वो वापस सही रास्ते पर आया और उसने उस yakshini का गला पकड़ लिया और उसके गला पकड़ते ही वो जो yakshini थी वो तड़पने लगी और उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर एक आम इंसान इतना ज़्यादा ताकतवर कैसे हो सकता है। उस yakshini ने कहा,
ये, ये, ये कैसे कैसे कर लिया तुम? तुम्हारे पास तो वो वो लॉकेट ही नहीं है, तो कैसे कर रहे हो?
मैं आम इंसान तब तक था जब तक मैं महादेव के मंदिर में नहीं गया। महादेव के मंदिर में जाने के बाद, वहां महादेव की पूजा अर्चना करने के बाद उनकी शक्तियां जो थीं वो लॉकेट में आई थी, लेकिन उनका जो आशीर्वाद था वो मुझे प्राप्त हुआ था। और जिसके पास भी महादेव का आशीर्वाद हो वो कभी भी बुराई से हार नहीं सकता। मार तो तुम उस राजा को भी नहीं पाते, लेकिन वो राजा खुद ही मरना चाहता था, क्योंकि यही उसके कर्मों का फल था, जो कर्म उसने कई सौ साल पहले अपने गांव वालों को ऐसे अकेला छोड़कर किए थे, और तुम्हारे हाथों मरना ही उसकी नियति में लिखा हुआ था और यही उसके कर्मों का फल था। और ये बात वो राजा अच्छी तरह से जानता था। उसके बाद विक्रम ने अपनी पूरी जान लगाकर उस yakshini का गला दबा दिया और उस yakshini की जोर से चिल्लाने की आवाज आई, और वो जो आवाज थी वो कई किलोमीटर दूर तक सुनाई दी। वो yakshini खत्म हो गई और विक्रम के अंदर बहुत सारी ऊर्जा आ गई थी, जिसकी वजह से वो भी बेहोश हो गया। थोड़ी देर बाद उसे अपने हाथ पर कुछ महसूस हुआ। ऐसा लग रहा था जैसे उसका कोई हाथ पकड़ रहा है और उसके गालों को थपथपा रहा है। विक्रम ने धीरे धीरे अपनी आंखें खोली तो उसका पूरा शरीर ठीक था और उसके सामने वही छोटी बच्ची थी जो गुमशुदा हो गई थी। उस बच्ची को देखकर विक्रम की कोई खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा। उसने उस बच्ची को गले से लगाया और उस छोटी सी बच्ची ने कहा, क्या आप मुझे मेरे माता पिता के पास छोड़ देंगे? और उसके बाद विक्रम ने रोते हुए हाँ में सर हिलाया। वो उस बच्ची को लेकर गांव वापस पहुंचा। गांव वालों ने जब उस बच्ची को सही सलामत देखा तो गांव में खुशी की लहर दौड़ गई। गांव वाले बार बार विक्रम के पैर छू रहे थे और एक ही बात कह रहे थे, आप हमारे लिए भगवान हैं, आपने आपने हमारी गांव की बेटी को सही सलामत बचा लिया, वरना हम तो उम्मीद ही खो चुके थे। और उसके बाद विक्रम ने कहा, मैंने नहीं बचाया, महादेव ने बचाया है। और ये बात सुनकर हर कोई एक दूसरे की शक्ल देखने लगा और गांव वालों ने कहा, महादेव ने बचाया है मतलब? उसके बाद विक्रम ने कहा, चलो मेरे साथ। वो गांव वालों को उसी मंदिर में ले गया जो कई सौ सालों से वीरान पड़ा था। और विक्रम ने कहा, ये बच्ची मुझे यहीं मिली इस मंदिर में, और इतने दिनों से ये यहां पर सुरक्षित थी, इसे कुछ भी नहीं हुआ।
और हाँ, वो जो yakshini थी ना जिसकी बातें आप सभी करते थे उस पास वाले जंगल में, वो भी अब वहां पर नहीं है। तो गांव वालों ने पूछा, तो क्या ये भी महादेव ने किया है? और उसके बाद विक्रम ने हाँ में सर हिलाया। जब गांव वालों को यह पता चला, तब गांव वालों ने उस मंदिर को अपना सब कुछ मान लिया और रोज आकर वहां पर महादेव की पूजा अर्चना करने लगे। और विक्रम ने अपना बाकी का जीवन गांव वालों की सुरक्षा और महादेव के चरणों में समर्पित कर दिया। हम्म, तो ये थी सीरीज। आई होप आप सभी को ये सीरीज सुनकर मजा आया होगा। आप सभी को सीरीज कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। अगर आप सभी को सीरीज पसंद आई हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। और, और क्या ही बोलूं, जो भी अपने ओपिनियन है इस सीरीज को लेकर वो जरूर कमेंट करना। आपको नेक्स्ट सीरीज, अ, कौन सी चाहिए, आप कौन से टॉपिक पर कहानी सुनना चाहते हैं, ये भी जरूर बताइएगा। तब तक के लिए मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching.